Hello everyone, I am back with another amazing revision session. और आज का जो हमारा सेशन होने वाला है वो one of the most awaited topics का होने वाला है, जिसका नाम है RectificationOfErrors। RectificationOfErrors हमारे CA Foundation के अकाउंटिंग का बेटा एक कंसेप्ट है, एक पूरा चैप्टर है, you can say. RectificationOfErrors सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक है और ऐसा इसलिए है क्योंकि पिछले चारों एग्जाम्स में पिछले चारों एग्जाम्स में यानी आपका जुलाई 21, जनवरी 21, नवंबर 19, नवंबर 20, ये चारों पेपर्स में बेटा RectificationOfErrors के क्वेश्चंस आए थे। इनफैक्ट नवंबर 20 को छोड़ दीजिए, बाकी के तीनों पेपर्स में इस पे 10-10 मार्क के क्वेश्चन थे। ठीक है, तो I am sure आप ये समझ ही चुके होंगे कि आपके एग्जाम में भी आने वाला है और इसका रिवीजन क्यों इतना जरूरी है और ये लेक्चर क्यों इतना अवेटेड था। Any which is RectificationOfErrors में स्टूडेंट्स लोगों को काफी दिक्कत भी होती है, काफी सारे सिली सिली मिस्टेक्स जो है स्टूडेंट्स कर देते हैं अक्सर। ये लेक्चर उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने चैप्टर पहले कभी ना कभी पढ़ा हुआ है और वो इसे एक प्रॉपर कंप्रेहेंसिव रिवीजन के तौर पर देख रहे हैं। डेफिनेटली ये उनको ही हेल्प करने वाला है। ठीक है, अगर आप ये फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप हमारे फुल जो लेक्चर्स हैं उसे देखें। जो लोग पहली बार मेरे साथ इस चैनल पे जुड़े हैं उन्हें मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करवा दूं। बेटा मैं हूं CA Vivek Malu, मैं एक स्पेशलिस्ट हूं अकाउंटिंग का और मैथमेटिक्स का। I teach at all the CA foundation intermediate and final levels. आगे जाने से पहले, चैप्टर की शुरुआत करने से पहले मैं आपको समझा दूं कि इस पूरे Revisionlecture में मैं क्या-क्या आपसे करवा के लेने वाला हूं। इस Revisionlecture में मैं चारों तरीके के एरर्स यानी error of principle, omission, commission और कंपेंसेटिंग एरर्स, वो सब के बारे में आपको बताऊंगा, उसका रिवीजन करवाऊंगा। मैं तीनों अलग-अलग phases of error detection like before preparation of trial balance, after preparation of trial balance and in the next year, ये तीनों भी uh, अलग-अलग जो स्टेजेस होते हैं एरर फाइंडिंग के, उसके बारे में भी आपका रिवीजन जो है करवा के लूंगा। इन सब के टोटल सात अलग-अलग क्वेश्चंस मैं आपसे करवा के लेने वाला हूं, सात बड़े-बड़े क्वेश्चंस जिसमें ये पूरे के पूरे टॉपिक्स थरली कवर हो जाएंगे। और सिर्फ इतना ही नहीं, एग्जाम्पल के रूप में बेटा आपको 19 डिफरेंट काइंड्स ऑफ एरर्स जो है उसका रेक्टिफिकेशन तीनों लेवल्स पे, यानी before trial balance, after trial balance and after final accounts, ये तीनों भी लेवल्स पे ये सिखाऊंगा। तो ये आपका चैप्टर, आपका रिवीजन कॉम्प्रेहेंसिवली कवर हो जाएगा, आपको और कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप बस इस एक लेक्चर को देख लीजिए, आप, मेरी गारंटी है कि आपका पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। जो लोग पहली बार चैनल से जुड़े हैं, अगर वो ऐसे ही लेक्चर्स और भी बहुत चाहते हैं, डेफिनेटली बेटा आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। ठीक है, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आपको वीडियो सच में पसंद आया तो डेफिनेटली शेयर भी करिएगा और कमेंट्स में हमें बताइएगा, ताकि डेफिनेटली बेटा हमें मोटिवेशन मिल सके कि हम लोग आगे आपसे, आपके लिए ऐसे बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर्स जो है वो लेके आए। ठीक है, चलिए let's start. Uh, सबसे पहले शुरुआत करते हैं बेटा एरर की। एरर क्या होता है? अनइंटेंशनल ओमिशन और कमीशन, मतलब कोई भी अनइंटेंशनल मतलब जो आपने सोचा नहीं था, जानबूझ के नहीं किया और गलती हो गई। हो सकता है कि हम कोई अमाउंट्स लेना भूल गए हो, गलत अकाउंट में डाल दिया हो, गलत आ, क्या बोलते हैं अमाउंट डाल दिया हो, ऐसी बहुत सारी अलग अलग गलतियां हो सकती हैं। सो एरर्स की सबसे खासियत ये, सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये अनइंटेंशनल होते हैं। अगर आप इंटेंशनली गलतियां करते हैं तो उसे एरर नहीं फ्रॉड कहते हैं, याद रखिएगा इस चीज को। ये अनइंटेंशनल एरर्स किसी भी स्टेज पे हो सकते हैं। हो सकता है जर्नलाइजिंग के टाइम पे, हो सकता है लेजर पोस्टिंग में, हो सकता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते टाइम हो, ठीक है। ये सारी स्टेजेस हम लोग डिस्कस करेंगे ही। एरर्स जो होते हैं ये क्यों होते हैं? हो सकता है मैथमेटिकल एरर्स हो, ठीक है, कैलकुलेशन मिस्टेक्स हो सकता है बेटा, अकाउंटिंग पॉलिसी लगाने में गलती कर दी गई हो, miss interpretation of facts, facts गलत तरीके से बेटा इंटरप्रीट किए गए हो। इसके अलावा ओवरसाइट यानी ओवरलुक कर दिया काइंड ऑफ, उस कारण से भी एरर्स जो है वो हो सकते हैं। एरर्स कब कब ढूंढे जा, कब कब हो सकते हैं? हो सकता है जब आपने जर्नल बनाया तब हो, या जब आप लेजर पोस्टिंग कर रहे थे तब, या लेजर बैलेंसिंग में, या ट्रायल बैलेंस बनाते टाइम। ऐसे कई सारे जगह हैं बेटा जहां पे एरर्स जो है वो किए जा सकते हैं। एरर के अलग अलग टाइप्स क्या है? सबसे पहले तो आपको मैं बता दूं कि टाइप वन एरर और टाइप टू एरर्स क्या होते हैं। टाइप वन एरर का मतलब होता है जिसमें ट्रायल बैलेंस टैली कर जाएगा। ट्रायल बैलेंस क्या होता है बेटा? ट्रायल बैलेंस एक स्टेटमेंट है जिसमें आप सारे अकाउंट बैलेंसेस लिखते हैं। याद रखिएगा, अगर आपने डेबिट और क्रेडिट दोनों बराबर पोस्ट किए हुए हैं तो आपका जो ट्रायल बैलेंस बनकर आएगा, जो अकाउंट के क्लोजिंग बैलेंसेस आएंगे, उनके डेबिट्स और क्रेडिट्स की टोटल हमेशा मैच करेगी। ये आ, मतलब अगर आपने बराबर अकाउंट्स बनाया है, आपने किसी का भी सेकंड इफेक्ट मिस नहीं किया, तो आपका क्या बोलते हैं ट्रायल बैलेंस जो होगा वो एग्री करेगा ही करेगा। और अगर आपने टाइप टू एरर किया हुआ है, टाइप टू एरर का मतलब एक ऐसा एरर होता है जिससे ट्रायल बैलेंस टैली नहीं करता। हमने एक इफेक्ट पोस्ट किया, दूसरा इफेक्ट पोस्ट ही नहीं किया, तो अंडरस्टैंड डेबिट हो चुका है, क्रेडिट हुआ ही नहीं है, तो फिर ऑब्वियस सी बात है ट्रायल बैलेंस टैली करेगा क्या? नहीं करने वाला, ठीक है। सो आपको ये चीज समझ जानी चाहिए कि टाइप वन और टाइप टू एरर्स दो तरीके के हो सकते हैं, ठीक है, जिसमें ट्रायल बैलेंस टैली करेगा, ट्रायल बैलेंस टैली नहीं करेगा। टाइप्स ऑफ एरर्स का एक तरीके का क्लासिफिकेशन ऐसा भी है कि आपके टाइप्स ऑफ एरर्स में एरर ऑफ प्रिंसिपल और दूसरे होते हैं क्लेरिकल एरर्स। क्लेरिकल एरर्स के भी तीन क्लासिफिकेशन है, errors of omission, errors of commission और compensating. Error of principle type one category का है। अभी तक मैंने इसका रिवीजन आपको नहीं करवाया कि इसका मीनिंग क्या है, लेकिन आपको बता के रख रहा हूं, वैसे ही मैं वापस आपको आगे बताऊंगा ही। Error of principle type one वाला होता है, मतलब जिसमें ट्रायल बैलेंस टैली करेगा। क्लेरिकल में जो ओमिशन वाला एरर होता है, दो तरीके की ओमिशंस हो सकती हैं, दो तरीके की आप ओमिट कर सकते हैं, एक पार्शियली और एक है कंप्लीट। पार्शियल में टैली नहीं करता है, कंप्लीट में टैली कर जाता है। कमीशन वाले एरर्स यानी आप कर रहे थे, करते करते गलत कर दिया, ठीक है, ये दोनों तरीके के हो सकते हैं। और नेक्स्ट है कंपेंसेटिंग एरर्स, जो हमेशा टाइप वन ही होते हैं। एक एक करके इसे अब थरली स्टडी करते हैं कि इनका मीनिंग क्या होता है।
ठीक है, एरर ऑफ प्रिंसिपल की बात करते हैं ना, this is very important. Okay, error of principle, what exactly is it? Error of principle का मतलब अगर आपने कोई ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड किया है in contravention of accounting principles, accounting principles को वायलेट करके आपने अगर एंट्रीज रिकॉर्ड की है, आपने ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड किया है, तो उसे कहा जाता है बेटा एरर ऑफ प्रिंसिपल। कैपिटल खर्चों को रेवेन्यू दिखाना, रेवेन्यू खर्चों को कैपिटल दिखाना, या कैपिटल रिसीट्स को रेवेन्यू और रेवेन्यू रिसीट्स को कैपिटल दिखा देना, ऐसे जो एरर्स होते हैं जिसमें आपने अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स को वायलेट किया होता है, ऐसे प्रिंसिपल, ऐसे जो एरर्स होते हैं ना, ये एरर्स ऑफ प्रिंसिपल होते हैं। आपने इफेक्ट सारे पोस्ट किए हैं, डेबिट और क्रेडिट बराबर किया है, लेकिन आपने गलत अकाउंट हेड यूज किया है। जैसे इसका एक एग्जाम्पल हो सकता है, मान लीजिए आपने फ्रेट पे किया था मशीनरी पे और आपने फ्रेट अकाउंट में डाल दिया, उसे मशीनरी अकाउंट में नहीं डाला। जो कैपिटल करना चाहिए था, कैपिटलाइज करना चाहिए था, वो आपने रेवेन्यू में डाल दिया। तो डेबिट और क्रेडिट तो आपने दिया है, तो बेटा ऑब्वियस सी बात है ट्रायल बैलेंस टैली तो करेगा ही करेगा, ठीक है। तो ये टाइप वन वाला है, यानी इसमें ट्रायल बैलेंस टैली कर जाता है। This is error of principle. तो क्या याद रखोगे, कैपिटल खर्चों को रेवेन्यू दिखाना या रेवेन्यू खर्चों को कैपिटल, कैपिटल रिसीट को रेवेन्यू दिखाना या रेवेन्यू रिसीट को capital, this are examples of error of principle. एक है जैसे कंप्यूटर परचेस करते टाइम ऑफिस एक्सपेंस डेबिट कर देना वगैरह वगैरह, ठीक है। इसके अलावा इसका एक एग्जाम्पल ऐसा भी हो सकता है कि हमने किसी को खर्चा पे किया और उसके पर्सनल अकाउंट में डाल दिया, rent paid to Ramesh debited to his personal account. तो ये तो रेंट खर्चे में जाना चाहिए था, नॉमिनल जाना चाहिए था, हमने पर्सनल में डाल दिया है। We have violated an accounting principle. Next is a clerical error. Now clerical error क्या होता है बेटा, अकाउंटिंग करते करते भी बेटा क्लर्क से गलतियां हो सकती हैं, है ना। तो ये जो गलतियां होती है जो नॉर्मली अकाउंटिंग के समय होती है, हम एंट्री बराबर बना रहे हैं, लेकिन एंट्री बनाते टाइम बना तो ली हमने बराबर, उसके पोस्टिंग में, उसको लिखने में, उसमें बहुत सारी गलतियां हो सकती हैं। तो mistake can be committed in the ordinary course of accounting work. और ये तीन तरीके के क्लेरिकल एरर्स होते हैं। एक है एरर ऑफ ओमिशन, ओमिट कर देना, भूल जाना, ठीक है ना। तो एंट्री हम लोग लिखना ही भूल गए, हो सकता है, या ऐसा भी हो सकता है कि हमने एक इफेक्ट लिख दिया, दूसरा इफेक्ट नहीं लिखे। So understand, errors of omission is nothing but uh, kind of like we are going to for, uh, forget something. हम एक इफेक्ट किए, दूसरा इफेक्ट नहीं किए। ओमिशन जो होता है दो तरीके का हो सकता है, total omission, partial omission. Total omission का मतलब जहां हम एंट्री बिल्कुल ही भूल चुके हैं, उसके दोनों इफेक्ट्स हमने नहीं लिखे हुए हैं, इसे टोटल ओमिशन कहते हैं। तो हमने डेबिट भी नहीं लिखा, क्रेडिट भी नहीं लिखा, ये टोटल ओमिशन टाइप वन है, इसमें ट्रायल बैलेंस टैली करेगा। और पार्शियल ओमिशन का मतलब होता है हमने डेबिट तो पोस्ट कर दिया, क्रेडिट पोस्ट नहीं किया। रिवर्स हो सकता है, हमने क्रेडिट पोस्ट कर दिया, डेबिट पोस्ट नहीं किया। तो ऑब्वियस बात है, डेबिट्स और क्रेडिट्स जब आपने बराबर नहीं किए हैं तो फिर ट्रायल बैलेंस आपका एग्री करेगा भी नहीं। This is type two error, this is type two error.
So in case of total omission trial balance will tally, partial में ट्रायल बैलेंस टैली नहीं करेगा। ठीक है, सो गलतियां आप दोनों कर सकते हैं, मतलब या तो पूरी एंट्री लिखना भूल गए या एक इफेक्ट किया दूसरा नहीं किया। क्लेरिकल एरर्स में सेकंड है बेटा error of commission. Error of commission is something very special. Now what is error of commission? Error of commission का मतलब होगा कि आप कर तो रहे थे, भूले भी नहीं थे, लेकिन करते करते हमने गलतियां कर दी। कर रहे थे, अकाउंटिंग कर रहे थे, पोस्टिंग भी कर रहे थे, पोस्टिंग भूले भी नहीं थे, लेकिन जब पोस्टिंग करने गए उसमें गलतियां कर दी। कैसे? हमने हो सकता है कि रमेश से परचेस किया और सुरेश के अकाउंट में डाल दिया, हो सकता है ना, रमेश से परचेस किया सुरेश में डाल दिया, डेबिट में लिखना था क्रेडिट में लिख दिया, हजार लिखना था दस हजार लिख दिया। सो अंडरस्टैंड, जब रॉन्ग अमाउंट्स लिखी जा सकती है, रॉन्ग साइड्स लिखे जा सकते हैं, रॉन्ग अकाउंट में लिखा जा सकता है, तो ये एरर ऑफ कमीशन होता है बेटा। This is error of commission. अब इसमें दोनों तरीके के एरर्स हो सकते हैं, कुछ एरर्स में ट्रायल बैलेंस टैली करता भी है और कुछ एरर्स में ट्रायल बैलेंस टैली नहीं करता। अगर एरर ऑफ कमीशन दोनों भी साइड्स को अफेक्ट करता है, मतलब डेबिट और क्रेडिट, तो आपका ट्रायल बैलेंस एग्री कर जाएगा। लेकिन अगर वन साइडेड एरर्स रहे, जो सिर्फ आ, क्या बोलते हैं, वन साइडेड एरर्स रहे या errors affecting different accounts with different balances, मतलब एक में सौ रुपए से डेबिट है, दूसरे में सत्तर का ही क्रेडिट है, तो भी आपका ट्रायल बैलेंस टैली नहीं करेगा। यानी वन साइडेड एरर हो या फिर आपने गलत अमाउंट्स गलत गलत इसमें लिखी हुई हो, तो भी ट्रायल बैलेंस एग्री नहीं करता। ठीक है, सो एरर ऑफ कमीशन में बोथ है, मतलब it can tally, it can not tally, like this. Compensating errors, now what are compensating errors? मैंने इसको समझाने के लिए एक एग्जाम्पल भी यहां पे रखा हुआ है, पहले आपको बेसिक आइडिया दे देता हूं। कंपेंसेटिंग एरर का मतलब होता है हमने ब्लंडर्स किए हैं, हमने है ना एक गलतियां नहीं किए, we have made bunch of errors, और वो बंच ऑफ एरर्स का नेट इफेक्ट ऐसा होता है कि ट्रायल बैलेंस टैली हो जाता है। हमने एक गलती की नहीं है, हमने एक गलती नहीं की है बेटा, हम लोगों ने बंच ऑफ एरर्स किया हुआ है। तो जब बंच ऑफ एरर्स से नेट इफेक्ट ऐसा हो जाता है कि ट्रायल बैलेंस एग्री कर जाए, तो उसे कहते हैं कंपेंसेटिंग एरर्स। तो ये हमेशा टाइप वन ही होगा, ये ट्रायल बैलेंस टैली करवा देता है, इसीलिए उसका नाम है कंपेंसेटिंग एरर्स। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इसे सुधारना नहीं है। हमारा पर्पस ट्रायल बैलेंस टैली करवाना नहीं होता है, हमारा पर्पस होता है कि हमारी अकाउंटिंग करेक्ट हो। तो अगर कंपेंसेटिंग एरर भी है तो हमें रेक्टिफाई तो करना ही होगा। Suppose an amount of ten rupees paid to A is not debited to his account. हमने उसे दस रुपए पे किए थे, कैश क्रेडिट कर दिया, लेकिन उसे डेबिट नहीं किया, ठीक है। और the total of purchase book is ten rupees in excess, और परचेज बुक में गलती से टोटल दस रुपए ज्यादा कर दी, तो एक को डेबिट नहीं किया दस से और दूसरे के परचेज के टोटल में डेबिट में ज्यादा लिख दिया दस रुपए, अपने आप इफेक्ट्स निगेट हो जाएंगे। पहले का दस रुपए डेबिट कम है, दूसरे में दस रुपए डेबिट ज्यादा हो गया है, तो नेट डेबिट जो हो गया वो मैच हो गया। Understand, this kind of errors are compensating errors.
नाउ ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करने के तरीके से अगर आप देखने जाओ तो दो तरीके के हो सकते हैं, हम जानते हैं, those affecting trial balance, those not affecting trial balance, we have already discussed this. Now हमारा इस चैप्टर का पर्पस क्या है? हमारा इस चैप्टर का पर्पस है कि जो एरर्स होंगे हमें उसे रेक्टिफाई करना होगा, हमें उसे ढूंढना होगा, आइडेंटिफाई करना होगा, ठीक है। आइडेंटिफाई करके उसमें क्या गलत हुआ है वो समझना पड़ेगा और उसके बाद में हम उस, हमें उसकी सूटेबल रेक्टिफिकेशन एंट्रीज पास करनी होंगी। वैसे तो मैं आपको सही बताऊं तो आपको आ, क्या बोलते हैं, इस क्वेश्चंस में आपको एग्जैक्टली उन्होंने एरर क्या किया है वो तो बता दिया होगा। आपका काम सिर्फ ये है कि एरर को अच्छे से इंटरप्रीट करो और उसके बाद उसका रेक्टिफिकेशन पास करो। स्टूडेंट्स की सबसे बड़ी गलती यहां होती है कि वो एरर को इंटरप्रीट ही नहीं कर पाते हैं, और इसके लिए मैं आपको हमेशा सजेस्ट करूंगा कि आप पास्ट एग्जाम के क्वेश्चंस भी करें, ठीक है। जितने ज्यादा क्वेश्चंस आप देखोगे ना तो उतनी ज्यादा आपका प्रैक्टिस होगा और आपको समझ में आने लगेगा कि ऐसा ड्राफ्टिंग रहता है तो उसका रियल मीनिंग क्या होता है। You should be very good with your English in this. Okay, so corrections करना एरर्स का using a suitable entry is called as rectification entries. हम लोग एरर्स को कभी भी ऐसे खाड़ा खोड़ नहीं करते हैं, है ना, we we do not scratch it out. Okay, what do you do is you pass a rectification entry. Come on, it's a standard practice. You have to pass a rectification entry. Okay, now इसके लिए मैंने यहां पे एक मैजिक ट्रिक रखी है जिससे आपकी 100% एक्यूरेट जो है रेक्टिफिकेशन एंट्री बन जाएगी। अगर आपका इस पे इतना हाथ नहीं बैठा है इस चैप्टर के ऊपर तो आपको ये चार स्टेप्स फॉलो करनी चाहिए। ये चार स्टेप्स कौन सी है? आप सबसे पहले एक रॉन्ग एंट्री जो क्वेश्चन में पास हुई है, क्वेश्चन को एकदम अच्छे से पढ़ो। अच्छे से पढ़ने के बाद में पता करो कि उसमें रॉन्ग एंट्री क्या हुई है। जैसे आपको बोलेगा कि रमेश के डेबिट में लिखना था, सुरेश के डेबिट में लिख दिया, ठीक है। तो what is the wrong entry? Suresh to cash, like this, ठीक है। तो रॉन्ग एंट्री जो हुई है ना पहले उसे लिख दीजिए। वो लिखने के बाद उस रॉन्ग एंट्री को रिवर्स कर दीजिए, ठीक है। उस रॉन्ग एंट्री को बेटा रिवर्स कर दीजिए और वो कर वो कर लेने के बाद करेक्ट एंट्री भी लिख दीजिए, जैसे रमेश टू कैश, ठीक है। और इसके बाद आप क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे, मतलब पहले का रिवर्सल और करेक्ट वाला एंट्री दोनों को ऐड कर देना, तो आपकी जो कंबाइन एंट्री बनेगी ना उसे रेक्टिफिकेशन एंट्री कहेंगे। आपकी जो एंट्री बनेगी कंबाइन उसे रेक्टिफिकेशन एंट्री कहेंगे। ये प्रोसीजर उन स्टूडेंट्स के लिए है जिसका थोड़ा सा इस पे आ, मतलब आ, इतना पक्का नहीं है ये, ठीक है। और जिनको इस पे एकदम अच्छे से कंट्रोल है, मतलब अच्छे से उन्होंने प्रैक्टिस पहले भी किया हुआ है, तो उनके लिए बेटा शॉर्टकट सीधा सीधा ये है कि आप रॉन्ग इफेक्ट्स को पहचानो, पूरी रॉन्ग एंट्री मत बनाओ, आप सिर्फ रॉन्ग इफेक्ट को पहचानो। जैसे उसने कहा है कि रमेश के जगह हमने सुरेश को डेबिट किया है, तो गलत इफेक्ट क्या है कि सुरेश डेबिट हो गया है, ये गलत इफेक्ट है। रॉन्ग इफेक्ट को पहचानो और उसके बाद करेक्ट इफेक्ट को भी पहचानो। करेक्ट इफेक्ट क्या होना चाहिए था? रमेश डेबिट होना चाहिए था।
रॉन्ग इफेक्ट क्या हुआ है, सुरेश डेबिट हो गया है, सही क्या होना चाहिए था, रमेश डेबिट होना चाहिए था। तो आप reverse the wrong effect, Suresh गलती से डेबिट हो गया तो सुरेश को क्रेडिट कर दो, और जो मिस्ड करेक्ट इफेक्ट था, जो करेक्ट इफेक्ट आपको करना था लेकिन आप नहीं कर पाए, उसमें ऐड कर दीजिए, एंट्री बन जाएगी रमेश टू सुरेश। समझ रहे हैं आप? तो इस तरीके से आप ये डायरेक्ट कर सकते हैं बेटा, रॉन्ग इफेक्ट पहचानो, राइट इफेक्ट पहचानो, रॉन्ग को उल्टा करो, राइट लगाओ, एंट्री बन गई। समझने की कोशिश करो, रॉन्ग को पहचानो, राइट को पहचानो, रॉन्ग को उल्टा करो, राइट ऐड कर दो, फिनिश, एंट्री बन गई। सिंपल एज दैट, है ना। रॉन्ग को पहचानो, राइट को पहचानो, रॉन्ग को उल्टा कर दो और उसमें करेक्ट वाला ऐड कर दो, आपकी एंट्री टैली हो जाएगी। ठीक है, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने रखे हैं आपको सिखाने के लिए। 19 अलग-अलग टाइप के एरर्स पहले मैं आपको सॉल्व करके सिखाऊंगा, उसके बाद में हम लोग बड़े क्वेश्चंस सात अलग-अलग हम लोग सीखने वाले हैं। हर तरीके का एरर जो इंपॉर्टेंट है आपकी टेक्स्ट बुक्स का और बाहर से भी, वो सब मैंने यहाँ पे कवर किया हुआ है। कॉम्प्रहेंसिवली मैं आपका चैप्टर रिवाइज कराऊंगा। एरर डिटेक्ट करने के तीन स्टेजेस होते हैं। हो सकता है हमने आज एरर किया, दो चार दिन बाद पता चल गया, हो सकता है। तो ट्रायल बैलेंस बनने के पहले भी एरर जो है पता चल सकता है। यह भी हो सकता है कि आपने ट्रायल बैलेंस, मतलब हम लोगों ने एरर कर दिया, पता नहीं चला, पूरा ईयर खत्म होने को आया, और उसके बाद जब आप ट्रायल बैलेंस बना चुके थे उसके बाद में, मतलब फाइनल अकाउंट ड्रॉ करने के पहले आपने एरर को ढूंढ लिया। तीसरा हो सकता है हमने बहुत कोशिश की, एरर नहीं मिला, या एरर ऐसा था कि हमें पूरे साल पता नहीं चला, सीधा नेक्स्ट ईयर में क्या हुआ बेटा, नेक्स्ट ईयर में हमें एरर के बारे में पता चला और नेक्स्ट ईयर में हम रेक्टिफाई करने जा रहे हैं। तो तीन अलग-अलग केसेस हो सकते हैं, ट्रायल बैलेंस बनने के पहले, दूसरा ट्रायल बैलेंस बनने के बाद लेकिन फाइनल अकाउंट्स के पहले, और तीसरा आफ्टर फाइनल अकाउंट्स या नेक्स्ट अकाउंटिंग पीरियड में। याद रखिएगा जब ट्रायल बैलेंस बन जाता है ना तो डिफरेंस कहाँ चला जाता है पता है? अगर आपका ट्रायल बैलेंस टैली नहीं करता और ट्रायल बैलेंस बन चुका होता है तो वो जो डिफरेंस होता है वो सस्पेंस अकाउंट में डालता है। ये हमने ट्रायल बैलेंस वाले यूनिट में सीखा था। वो डिफरेंस को सस्पेंस अकाउंट में डाल दिया जाता है और फिर सस्पेंस अकाउंट से इसे एडजस्ट किया जाता है। चलिए, ट्रायल बैलेंस बनने के पहले अगर आपको एरर्स को सुधारना है तो फिर आप क्या करेंगे? ट्रायल बैलेंस बनने के पहले अगर आपको एरर्स को सुधारना है तो बेटा दो चीजें हो सकती हैं। या तो एरर वन साइडेड था, एक ही अकाउंट को टच करने वाला, या एरर दो दो अकाउंट्स को टच करता था, दो दो अकाउंट्स में गलतियां हो गई है। अगर एरर दो अकाउंट को इफेक्ट करता है तो, तो, तो आप रेक्टिव एक नॉर्मल जर्नल एंट्री पास करके एरर को रेक्टिफाई कर लोगे।
और अगर एरर ऐसा था जो एक ही अकाउंट को टच करता था, एक ही अकाउंट में गलती दिखाता था, तो आप इसको सुधारने के लिए भी एक वन साइडेड रेक्टिफिकेशन स्टेटमेंट लिखकर उसे सुधार देंगे। ट्रायल बैलेंस बना नहीं है तो सस्पेंस अकाउंट बनेगा नहीं। तो ट्रायल बैलेंस अगर बनने के पहले आप उसे सुधार रहे हैं तो उसे सुधारने का तरीका है आप एक रेक्टिफिकेशन स्टेटमेंट लिखेंगे, एंट्री नहीं। ठीक है, that will be a rectification statement और वो आपको अप्रोप्रिएट साइड में लिखना होगा। मैंने इसके भी एग्जांपल्स रखे हुए हैं, आपको पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा, कोई चिंता नहीं है। ठीक है, तो एरर दो तरीके के हो सकते हैं, ट्रायल बैलेंस बनने के पहले भी, एक वन अकाउंट को टच करने वाले वन साइडेड, या टू साइडेड दोनों अकाउंट को टच करने वाले। तो अगर दो अकाउंट में गलतियां हो रही तो, तो आप जर्नल एंट्री पास कर लोगे आराम से। अगर एक ही अकाउंट को इफेक्ट कर रहा है तो आप जर्नल एंट्री पास नहीं कर पाओगे, आपको एक सिर्फ स्टेटमेंट लिखना होगा, एक रेक्टिफिकेशन स्टेटमेंट, और उससे हमें उसे सुधारना होगा। ठीक है, और ये एक ही ऐसी स्टेज है जिसमें रेक्टिफिकेशन स्टेटमेंट्स भी लिखे जाते हैं, मतलब पूरी जर्नल एंट्री बनाने की जरूरत नहीं पड़ती। ठीक है, क्योंकि ट्रायल बैलेंस बना नहीं है। अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है और आपका ट्रायल बैलेंस अगर मैच नहीं हो रहा था तो ऑब्वियस सी बात है ट्रायल बैलेंस को आर्टिफिशियली टैली करवाया जाता है by putting the difference to a suspense account. अगर आपके टोटल ऑफ डेबिट्स ज्यादा है तो फिर आप सस्पेंस को क्रेडिट में लिखोगे, और टोटल ऑफ क्रेडिट्स ज्यादा है तो आप सस्पेंस को डेबिट में लिखोगे। टू साइडेड एरर्स के रेक्टिफिकेशन तो नॉर्मल जर्नल एंट्री के जैसे ही होते हैं, उसमें कोई सस्पेंस अकाउंट की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर एरर एक अकाउंट को टच कर रहा था तो उसके रेक्टिफिकेशन के लिए अब आपको एक जर्नल एंट्री बनानी पड़ेगी यूजिंग अ सस्पेंस अकाउंट। क्यों? क्योंकि हमने ट्रायल बैलेंस को अब खुला नहीं छोड़ा है, हमने उसे आर्टिफिशियली टैली कराया है यूजिंग अ सस्पेंस अकाउंट। तो वन साइडेड एरर को भी अब आप वन साइडेड एंट्री से नहीं सुधार सकते, आपको उसे सुधारने के लिए, उसे रेक्टिफाई करने के लिए आपको सस्पेंस अकाउंट यूज करके जर्नल एंट्री बनानी होगी। इन शॉर्ट, स्टेज सेकंड से हर एक एरर के रेक्टिफिकेशन के लिए जर्नल एंट्री ही होती है। स्टेज वन में क्या था? टू साइडेड एरर के लिए जर्नल एंट्री, वन साइडेड के लिए सिर्फ एक स्टेटमेंट। स्टेज टू में क्या है, जब ट्रायल बैलेंस बन चुका है हर एक रेक्टिफिकेशन के लिए आपको जर्नल एंट्री ही लगेगी। इनफैक्ट स्टेज थ्री में भी हर एरर के लिए जर्नल एंट्री ही लगती है। ठीक है, let's move to the next one, that is after final accounts. Now this is something extremely important बेटा, ये हमेशा मैं स्टूडेंट्स को बताता हूं, मेरा हर स्टूडेंट इस बात को ये जानता है कि ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि एग्जाम्स में सबसे ज्यादा ये वाला टॉपिक पूछा गया है, एंड सैड टू से कि आपके टेक्स्ट बुक्स में सबसे कम प्रॉब्लम इसी के हैं।
ठीक है, सबसे ज्यादा आपके एग्जाम्स में यह पूछा जाता है और सैड टू से कि आपके टेक्स्ट बुक्स में सबसे कम इसी के ऊपर प्रॉब्लम्स है। ठीक है, तो आपके लिए मैंने यहां पे कोई कमी नहीं रखी है बेटा, मैंने आपके लिए बहुत प्रॉब्लम्स रखे हैं समझाने के लिए। ठीक है, so error stages of error detection, उसमें थर्ड स्टेज है कि अगर आप फाइनल अकाउंट्स बना चुके हैं और नेक्स्ट अकाउंटिंग पीरियड में बेटा आप इसे रेक्टिफाई करने जा रहे हैं तो फिर क्या होगा इसमें आपको एक तो जर्नल एंट्री तो पास करनी ही करनी है। एरर अगर वन साइडेड था तो आप सस्पेंस अकाउंट का इस्तेमाल तो करोगे ही करोगे, ठीक है, वो सब तो किया जाएगा। इसमें सबसे स्पेशल चीज ये है कि अगर कोई भी एरर आपका नेक्स्ट ईयर का पी एंड एल इंपैक्ट करता होगा, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए ईयर वन में हमने फ्रेट जो है वो लिखा नहीं, अगर हमने ईयर टू के फ्रेट में उसको डेबिट कर दिया तो प्रॉब्लम यह है, अगर हमने ईयर टू के फ्रेट में बेटा उसको डेबिट कर दिया तो दिक्कत यह है कि ईयर टू का प्रॉफिट एंड लॉस इंपैक्ट हो जाएगा, बराबर है ना। अगर करंट ईयर का फ्रेट, फर्स्ट ईयर का फ्रेट आप फर्स्ट ईयर में नहीं लिखते हो, इस ईयर, इस एरर को अगर आपको सेकंड ईयर में पता चला तो आप सेकंड ईयर में अगर फ्रेट में लिख दोगे तो फिर ऑब्वियसली बात है ना सेकंड ईयर का प्रॉफिट आपका चेंज हो जाएगा। ठीक है, मान लीजिए आपने करंट ईयर की सैलरी नेक्स्ट ईयर में लिख दी तो नेक्स्ट ईयर की सैलरी भी गलत हो जाएगी, नेक्स्ट ईयर का प्रॉफिट लॉस चेंज हो जाएगा उससे। अगर ऐसे एरर्स हुए आपके जो अगले साल के बेटा प्रॉफिट एंड लॉस को इंपैक्ट कर सकते हैं, मतलब अगर आपने उसे नेक्स्ट ईयर रेक्टिफाई किया तो फिर आपको ध्यान रखना होगा हर वो अकाउंट जो ट्रेडिंग और पी एंड एल में जाता है, ट्रेडिंग और पी एंड एल में जाने वाले सारे आइटम्स जो प्रॉफिट लॉस को इंपैक्ट करने वाले होते हैं उन सभी के लिए आपको उन जैसे फ्रेट को फ्रेट अकाउंट में नहीं डालना है, उन सब के लिए एक स्पेशल अकाउंट बनाना होगा जिसका नाम है बेटा प्रायर पीरियड आइटम। क्या नाम है? Prior period item. आपकी टेक्स्ट बुक्स में प्रायर पीरियड आइटम से ज्यादा आपके क्वेश्चंस में हमेशा उसे P and L adjustment account के नाम से रेफर किया जाता है। दोनों एक ही है बेटा, प्रायर पीरियड आइटम्स या P and L adjustment account. हम लोग जितने भी क्वेश्चंस करेंगे इसके, हम इसे P and L adjustment account के नाम से लिखेंगे। इसका मतलब क्या हुआ मैं आपको समझा दूं। एरर जैसे रेक्टिफाई करते थे वैसे ही करो, एरर आप जैसे रेक्टिफाई करते थे वैसे ही करो। सिर्फ अगर एरर के रेक्टिफिकेशन में अगर कोई नॉमिनल अकाउंट आ जाता है या कोई ऐसा अकाउंट आता है जो आपके प्रॉफिट्स को चेंज करने वाला है, तो फिर आप उसके जगह पे क्या नाम इस्तेमाल करेंगे? P and L adjustment. मान लीजिए रेक्टिफिकेशन एंट्री आपकी बनी रमेश टू सस्पेंस। अब Ramesh to suspense, Ramesh profit loss को चेंज करता है क्या? नहीं करता। सस्पेंस प्रॉफिट लॉस को चेंज करता है क्या? नहीं करता। इस रेक्टिफिकेशन एंट्री में कोई चेंज नहीं होगा। लेकिन अगर मान लीजिए एंट्री हुई फ्रेट टू सस्पेंस, अब फ्रेट तो जो है वो पी एंड एल ट्रेडिंग में जाने वाला आइटम है, तो प्रॉफिट्स को टच करता है, तो आप इसके जगह पे नाम देंगे P and L adjustment debit to suspense. समझ रहे हैं? मतलब जो जो अकाउंट्स नॉमिनल होंगे, जो जो अकाउंट्स आपके ट्रेडिंग पी एंड एल में जाने वाले होंगे, ठीक है, जो आपके प्रॉफिट्स को चेंज करते हैं, बस उनके उसका अगर रेक्टिफिकेशन आप कर रहे हो तो उस अकाउंट के जगह पे आप क्या नाम दे देंगे, पी एंड एल एडजस्टमेंट नाम दे दोगे या प्रायर पीरियड आइटम नाम देंगे। ये कहां पर कवर्ड अप है बेटा? ये prior period item accounting standard number five में कवर्ड अप होता है, ठीक है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर फाइव में कवर होता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फाइव क्या कहता है वो मैंने आगे के स्लाइड पे दिया हुआ है, ठीक है। ये प्रायर पीरियड आइटम्स जनरली हम पी एंड एल में लेके जाते हैं, वो भी करंट ईयर के प्रॉफिट्स को निकाल लेने के बाद, मतलब करंट ईयर का प्रॉफिट निकाल लो, एक बार प्रॉफिट आ गया उसके बाद आप प्रीवियस ईयर्स के जो भी एडजस्ट करने हैं, मतलब अपने इन्वेस्टर्स को पता चल जाएगा कि हमारा रियल प्रॉफिट क्या है, फिर बाकी प्रायर पीरियड एडजस्टमेंट्स की जा सकती हैं। प्रायर पीरियड एरर के लिए या प्रायर पीरियड आइटम्स के लिए हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फाइव क्या कहता है कि ये prior period items material incomes, material यानी इंपॉर्टेंट इनकम्स और एक्सपेंसेस होते हैं जो करंट पीरियड में जनरेट हो रहे हैं because of some error और omissions in previous years. Okay, पिछले कुछ सालों में आपने कुछ गलतियां की थी जिसके कारण अभी इनकम और खर्चे जनरेट होते हैं, तो फिर उसे प्रायर पीरियड आइटम्स कहा जाता है और इसे हम पी एंड एल एडजस्टमेंट में लिख लेते हैं। प्रायर पीरियड आइटम्स हमेशा नॉर्मल आइटम से अलग दिखाए जाते हैं, they should be separately disclosed in the current statement of profit loss. मतलब आप सारी एडजस्टमेंट्स कर लो और नीचे अलग से प्रायर पीरियड आइटम्स आप एडजस्ट करेंगे ताकि जो भी इन्वेस्टर्स हों, जो भी स्टेक होल्डर्स हों, वो सब हमें इसका इंपैक्ट जो आने वाला है प्रॉफिट लॉस पे वो ले सके। थ्योरी पूरा खत्म हो गया है। अब मैं आपको 19 अलग अलग टाइप के एरर्स के रेक्टिफिकेशन समझाऊंगा, जिसमें हर तरीके का एरर कवर हो जाएगा, error of principle, error of omission, commission, compensating, सब कुछ। और मैं तीनों स्टेजेस में ये करके बताऊंगा, तो जिस बच्चे का बेटा थोड़ा सा बेसिक वीक भी रहा होगा वो समझ जाएगा कि ये सेम एरर अगर तीनों स्टेज में से कहीं भी पूछा जाएगा तो उसका रेक्टिफिकेशन क्या होगा। बगैर किसी टाइम वेस्ट किए तुरंत शुरू करते हैं। पहला error, freight paid on purchase of computer नौ सौ रुपए charge to freight account. Freight हमने कंप्यूटर पर भरा। अब फ्रेट जब आप कंप्यूटर पर भरते हो तो हमारा रूल क्या है, कैपिटलाइज होना चाहिए, एंट्री होनी चाहिए तो कंप्यूटर टू कैश, लेकिन हमने गलती से फ्रेट अकाउंट में डाल दिया। जो कंप्यूटर में जाना चाहिए था वो हमने फ्रेट में डाल दिया। तो फ्रेट गलती से डेबिट हुआ हुआ है बेटा, फ्रेट क्या हुआ हुआ है, गलती से डेबिट हुआ हुआ है। मैंने रॉन्ग इफेक्ट पहचान लिया है। रॉन्ग इफेक्ट क्या है, फ्रेट मेरा गलती से डेबिट हुआ है, उसे रिवर्स कर दो तो फ्रेट क्रेडिट हो गया, बराबर है। और जो करेक्ट इफेक्ट मैं मिस कर गया कि मुझे उसे कंप्यूटर में डालना था वो ऐड कर दिया, यानी कंप्यूटर अकाउंट डेबिट, मेरी जर्नल एंट्री रेडी है, computer account debit to freight account. अगर हम ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले इसको ढूंढ रहे हैं, ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले इसे सुधार रहे हैं, तो भी ये एरर दोनों अकाउंट्स को, दो अकाउंट्स को चेंज करने वाला है, अफेक्ट करने वाला है, तो हमें इसी जर्नल एंट्री ही पास करनी होती है। ट्रायल बैलेंस बन भी जाएगा तो भी इसकी एंट्री वही की वही रहेगी, कंप्यूटर टू फ्रेट। सिर्फ अगर नेक्स्ट ईयर आप इसे चेंज करोगे, कंप्यूटर क्या प्रॉफिट लॉस चेंज करता है? नहीं करता। लेकिन क्या फ्रेट प्रॉफिट लॉस में जाता है? हाँ, ट्रेडिंग में जाता है, ये तो प्रॉफिट को चेंज करेगा। तो इसके जगह आप नाम क्या दोगे? कंप्यूटर अकाउंट डेबिट तो ऐसे कैसे, to profit and loss adjustment account. मतलब एंट्री तो जैसे बना रहे थे वैसे ही बनाना है, कंप्यूटर टू फ्रेट, बराबर है। फ्रेट गलत डेबिट हुआ, क्रेडिट किया और कंप्यूटर पोस्ट करना था नहीं किया, कर दो post, so computer to freight, बराबर है, कंप्यूटर टू फ्रेट, ये नॉर्मल एंट्री। सिर्फ इसे जब आप नेक्स्ट ईयर में करोगे तो फ्रेट के जगह पे क्या नाम इस्तेमाल करेंगे? Profit and loss adjustment account, ठीक है। तो तीनों स्टेज का मैंने आपको रेक्टिफिकेशन इसका समझा दिया। चलो नेक्स्ट करेंगे। परचेज ऑफ नौ सौ रुपए from Ramesh is entered in the purchase book as 90। Now understand this, हमने 900 का परचेज किया रमेश से और गलती से उसे परचेज बुक में लिखा 90 रुपए। यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको समझाना चाहता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और ये थोड़ा बेसिक्स है इस चैप्टर के लिए। देखिए, परचेज बुक का टोटल कहां आता है, आपको यह पता होना चाहिए कि परचेज बुक का टोटल परचेज अकाउंट के डेबिट साइड में लिखा जाता है। ये एकदम बेसिक्स है, सब्सिडियरी बुक्स का पार्ट है, ठीक है, फिर भी इस चैप्टर के उसकी जरूरत पड़ती है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। सेल्स बुक का जो मंथली या एनुअल टोटल होता है वो कहां जाता है? सेल्स अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखा जाता है। रिटर्न इनवर्ड बुक का या सेल्स रिटर्न बुक का जो टोटल होता है, ठीक है, वो कहां पर जाता है, वो कहां पर चला जाता है? वो जाता है बेटा सेल्स रिटर्न अकाउंट के डेबिट साइड में, और रिटर्न आउटवर्ड का जो टोटल होता है वो जाता है परचेज रिटर्न अकाउंट के क्रेडिट साइड में, ठीक है। कैश बुक जो होती है, कैश बुक बनाने के बाद आप कैश अकाउंट बैंक अकाउंट तो नहीं बनाते, लेकिन कैश बुक में आपका डिस्काउंट दो दो कॉलम है बेटा, डेबिट वाला और क्रेडिट वाला। जो डेबिट वाला कॉलम होता है उसका टोटल जाता है डिस्काउंट अलाउड के डेबिट में, और जो क्रेडिट वाला आइटम होता है उसका टोटल जाता है डिस्काउंट रिसीव्ड के क्रेडिट में। And last but not the least, bills receivable और बिल्स पेबल बुक्स के टोटल कहां जाते हैं? बिल्स रिसीवेबल बुक की टोटल जो होती है वो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट के डेबिट साइड में जाती है, और बिल्स पेबल की जो टोटल होती है वो बिल्स पेबल अकाउंट के क्रेडिट में जाती है। ये एकदम बेसिक चीज है जो आपको पता होनी चाहिए जब आप चैप्टर में कर रहे हैं। इसके अलावा एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको यहां पे ध्यान रखनी है, अगर इस तरीके के एरर्स आए कि परचेज ऑफ 900 रुपए from Ramesh is entered in the purchase book as 90। अब स्टूडेंट्स को यहां पर सबसे बड़ी दिक्कत यह, यह आती है समझने में कि हमने परचेज बुक में 90 लिखा है, क्या हमने रमेश अकाउंट में 90 लिखा होगा या 900 लिखा होगा? इसको समझाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लॉजिक आपको बताता हूं मैं। देखिए, purchase book, sales book, purchase return, sales return, उसके अलावा bills receivable book, bills payable book, ये सारे के सारे सब्सिडियरी बुक्स हैं, including the cash book and journal proper. ये सारे सब्सिडियरी बुक्स हैं, ये सारे के सारे जर्नल ही है। और ये जर्नल है, मतलब परचेज बुक एक जर्नल है। जर्नल में अगर आपने 90 रुपए लिखा है तो उसके दोनों इफेक्ट 90 रुपए होंगे। समझ में आया बेटा लॉजिक? मतलब परचेज बुक एक जर्नल होती है, तो अगर आपने जर्नल में ही गलत लिखा है तो उसके दोनों इफेक्ट्स गलत पोस्ट हुए होंगे। दोनों भी परचेज अकाउंट में भी 90 गया होगा और रमेश अकाउंट में भी 90 ही गया होगा। यही आपको हमेशा अज्यूम करना है, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि किसी क्वेश्चन में क्लियरली लिख दे वो कि परचेज ऑफ 900 entered in purchase book as 90 but correctly posted in Ramesh account, ऐसे एरर्स हो सकते हैं, तब आपको पता चलेगा कि वो वन साइडेड है। लेकिन जब ऐसी लाइन ना लिखे ना वो कि but correctly posted in Ramesh account, आप हमेशा अज्यूम करोगे कि अगर सब्सिडियरी बुक में ही गड़बड़ है, अगर जर्नल में ही गड़बड़ है, तो उसके दोनों इफेक्ट गलत ही होंगे, उसके दोनों इफेक्ट गलत होंगे। तो परचेज बुक में अगर 90 है तो आप हमेशा यही अज्यूम करोगे कि परचेज बुक यानी जर्नल में गड़बड़ है तो परचेज अकाउंट में भी गलत गया है और रमेश अकाउंट में भी गलत गया है। तो चलो अब पोस्टिंग जो है इसका स्टार्ट करते हैं। 900 रुपए का बेटा परचेज हुआ था रमेश से और हमने गलती से परचेज बुक में 90 लिखा, यानी हमने परचेज अकाउंट और रमेश अकाउंट दोनों में 90 90 की एंट्री पास की है। इन शॉर्ट 810 रुपए कम है, है ना। 810 का परचेज हमने कम दिखाया, दिखा दो परचेज टू रमेश, दोनों अकाउंट को टच करने वाला था, ठीक है। हमने परचेज में भी गलत कर दिया, रमेश में भी 900 का होना था, सिर्फ 90 का कर दिया, तो हमने बचे हुए 810 की एक और एंट्री पास कर ली, purchase to Ramesh. Trial balance बनने के बाद भी एरर का रेक्टिफिकेशन यही होगा, परचेज टू रमेश। सिर्फ नेक्स्ट ईयर में अगर आप इसे सुधारने जा रहे हैं, परचेज अकाउंट आपका प्रॉफिट लॉस चेंज करता है, तो इसके जगह पे क्या नाम दे दोगे? P and L adjustment. Ramesh personal account है, ये तो जाता नहीं पी एंड एल में, ठीक है, तो इसके जगह पे आप सिर्फ टू रमेश लिखेंगे, है ना, सिंपल एज दैट। चलो नेक्स्ट, अब परचेज ऑफ 900 रुपए from Ramesh is entered in sales book. अब क्या इसका एक इफेक्ट गलत हुआ है दो इफेक्ट? ऑब्वियस बात है, जर्नल में ही गड़बड़ है ना, आपने परचेज बुक से सेल्स बुक में डाल दिया है, तो इसके दोनों इफेक्ट गलत हुए होंगे। और इसको करने का तो एक मैं ट्रिक आपको और बता देता हूं बेटा, जब आप सब्सिडियरी बुक की गलत करते हो ना, तो आप जब इसे रेक्टिफाई कर रहे हो तो हमेशा या तो दोनों डेबिट होंगे या दोनों क्रेडिट, मतलब परचेज सेल दोनों या तो डेबिट होंगे या दोनों क्रेडिट होंगे, ठीक है। अब इसे ध्यान में कैसे रखोगे, हमने परचेज को सेल्स बुक में डाला है, हमने परचेज को सेल्स बुक में डाला है, थोड़ी देर पहले मैंने आपको सिखाया सेल्स बुक का टोटल सेल्स के क्रेडिट में जाता है, ठीक है। तो हमने गलती से इसे सेल्स के क्रेडिट में डाल दिया है 900 को, तो सेल्स को डेबिट करना होगा, परचेस को डेबिट करना होगा टू रमेश, ठीक है। सेल्स को डेबिट, परचेस को डेबिट टू रमेश, ठीक है। अमाउंट डबल हो गई रमेश की 1800। अगर आप ट्रायल बैलेंस बनने के बाद भी इसे सुधारें तो एंट्री वही की वही रहेगी, क्योंकि ये सब जर्नल एंट्रीज हैं, ये सब जर्नल एंट्रीज हैं, ये सब दोनों अकाउंट्स को टच कर रहे हैं। लेकिन अगर आप इसे नेक्स्ट ईयर रेक्टिफाई करने जा रहे हैं, परचेज और सेल दोनों भी प्रॉफिट लॉस को चेंज करते हैं, तो इन दोनों के जगह आप नाम इस्तेमाल करेंगे पी एंड एल एडजस्टमेंट और रमेश की जगह पे to Ramesh 1800। This is how you can rectify the error. Next, cash paid नौ सौ रुपए to Ramesh entered in the bank column. हमने कैश पे किया था, गलती से बैंक कॉलम में डाल दिया, एरर दो दो अकाउंट को टच कर रहा है, गलती से हमने बैंक को क्रेडिट किया है, गलती से बैंक क्रेडिट किया हुआ है, ये गलत चीज है, इसको उल्टा करो, बैंक हो जाएगा डेबिट, बराबर ना, बैंक हो जाएगा डेबिट। और हमने क्या किया, कैश को क्रेडिट करना था, किया नहीं है, तो उसको भी ऐड कर लो, तो कैश क्रेडिट, बैंक को गलत किया था तो रिवर्स किया डेबिट, तो बैंक डेबिट टू कैश, ये हमारी एंट्री। और ये तीनों भी इसमें सेम रहेगी, क्यों? क्योंकि इसमें एक भी अकाउंट प्रॉफिट लॉस में नहीं जाता है ना, एक भी अकाउंट बेटा प्रॉफिट लॉस में जाता है क्या? नहीं जाता है। So bank account debit to cash, ये उसके एंट्रीज होने वाले हैं। चलो नेक्स्ट, अब परचेज ऑफ नौ सौ रुपए from Ramesh is omitted to be recorded at all, ठीक है। नौ सौ रुपए का हमने रमेश से परचेज किया, लिखा ही नहीं है तो लिख लो, है ना, दोनों इफेक्ट्स मिस हुए हुए। परचेज टू रमेश, पूरी जर्नल एंट्री पास करनी पड़ेगी, परचेज टू रमेश, तो normal purchase to Ramesh trial balance बनने के पहले, लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है तो भी वही एंट्री होगी परचेज टू रमेश, क्योंकि दोनों इफेक्ट्स मिस हुए हैं। और अगर नेक्स्ट ईयर करोगे तो परचेज की जगह पे क्या इस्तेमाल करेंगे, पी एंड एल एडजस्टमेंट, बाकी रमेश तो वैसा का वैसा, रमेश पर्सनल अकाउंट है वो वैसा का वैसा। नेक्स्ट, परचेज ऑफ आठ सौ रुपए from Ramesh is recorded in the purchase book but omitted to be recorded in the Ramesh account. Purchase of आठ सौ रुपए फ्रॉम रमेश रिकॉर्ड हुआ परचेज बुक में but omitted to be recorded in Ramesh account. याद रखिए, मैंने आपसे कहा था कि परचेज बुक से सब्सिडियरी बुक में अगर सही है तो सब जगह सही है, सब्सिडियरी बुक में गलत है तो दोनों इफेक्ट गलत है। अब इसने सब्सिडियरी बुक में तो सही लिखा है, आठ सौ रुपए सही लिखा है, लेकिन क्वेश्चन में क्लियरली लिखा है कि हमने सिर्फ एक जगह गलती की है और वो है रमेश अकाउंट में पोस्टिंग में। नॉर्मली आप परचेज करते हैं तो आप क्या जर्नल एंट्री करोगे, आप जर्नल एंट्री करोगे परचेज टू रमेश, बराबर ना बेटा, परचेज टू रमेश, ये आप जर्नल एंट्री करेंगे। हमने परचेज में तो सही किया हुआ है, सिर्फ रमेश को क्रेडिट नहीं किया है, ट्रायल बैलेंस नहीं बनाया तो आप रमेश को क्रेडिट कर देंगे, बस, इसका जर्नल एंट्री नहीं होता।
यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि ट्रायल बैलेंस बनने के पहले कई बार हम वन साइडेड रेक्टिफिकेशंस भी करते हैं, तो ये हम लोग एक स्टेटमेंट के रूप में लिखेंगे, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, रमेश अकाउंट के क्रेडिट में जाएंगे, वहां पे लिखेंगे by omission of entry dated समझो twenty first November, okay, so by omission of entry dated twenty first November ऐसा लिख देंगे, अंडरस्टैंड। तो मतलब हम लोग आराम से ऐसा लिख सकते हैं, एक स्टेटमेंट बना के लिखेंगे, कोई दो, दो इफेक्ट देने की जरूरत नहीं रहेगी। We just have to credit the Ramesh account by nine hundred rupees, simple as that. और आप एक स्टेटमेंट बना के वहां लिख दोगे ताकि जो भी बाद में पढ़ेगा वो समझ जाएगा कि अच्छा हम भूल गए थे इसलिए पोस्ट किया हमने। अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है और ये एरर वन साइडेड है तो बेटा ये डिफरेंस कहां चला गया होगा, ये सस्पेंस में चला गया होगा, बराबर ना, ये सस्पेंस में चला गया होगा। अब अगर मुझे रमेश को क्रेडिट करना है तो डेबिट कहां दूंगा, सस्पेंस में, suspense account debit to Ramesh, suspense account debit to Ramesh अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है। अगर आप नेक्स्ट ईयर इसे सुधारोगे, सस्पेंस और रमेश दोनों नॉर्मल अकाउंट है, दोनों भी प्रॉफिट लॉस को टच नहीं करते, सेम एंट्री होगी सस्पेंस टू रमेश। चलिए नेक्स्ट, परचेज ऑफ कंप्यूटर नब्बे हजार रुपए from Ramesh is recorded in the journal but entirely omitted to be posted in the ledger. This is a complete omission का example. Trial balance will tally, ठीक है। परचेज ऑफ कंप्यूटर नब्बे हजार का हमने खरीदा, पोस्ट ही नहीं किया उसको, दोनों इफेक्ट पोस्ट नहीं किए, तो, तो फिर दोनों अपने को पोस्ट करने, पूरी जर्नल एंट्री वापस पास करो, कंप्यूटर टू रमेश, ठीक है, computer to Ramesh. Trial balance बन भी चुका है तो भी इसके दो इफेक्ट्स हैं, सेम आएगा कंप्यूटर टू रमेश, ठीक है। नेक्स्ट ईयर अगर आप करोगे, कंप्यूटर और रमेश दोनों आ, मतलब एक रियल एक पर्सनल है, सेम का सेम रहेगा, कोई भी प्रॉफिट्स को टच नहीं करता, computer to Ramesh, simple as that. Next, purchase book overcasted by nine hundred rupees in the month of September. Now this is important. Purchase book overcasted by nine hundred rupees in the month of September. Purchase book में हमने कस्टमर के नाम बराबर लिखे, उनके अमाउंट्स बराबर लिखे, तो वहां से कस्टमर, सो सॉरी सप्लायर के परचेज बुक में हमने सप्लायर के नाम बराबर लिखे, अमाउंट बराबर लिखे, तो सप्लायर अकाउंट में तो बराबर गया, लेकिन परचेज बुक में जो टोटल की गई है वो नौ सौ रुपए ज्यादा है। तो परचेज बुक की टोटल थोड़ी देर पहले मैंने आपसे कहा था कि वो परचेज अकाउंट के डेबिट में जाती है, हमने उससे ओवरकास्ट कर दिया है, बढ़ा दिया है, यानी परचेज को ज्यादा डेबिट कर दिया है। सुधारने के लिए क्या करोगे, परचेज को क्रेडिट, है ना, हमने परचेज को ज्यादा डेबिट कर दिया है, सुधारने के लिए क्या करोगे, परचेज को क्रेडिट। तो हम क्रेडिट करेंगे परचेज को, वन साइडेड एरर है तो फिर ऑब्वियस सी बात है वहां पे एक स्टेटमेंट बना के लिख लेंगे by overcasting of purchase book like this. और उसके बाद में जर्नल एंट्री में अगर आप मतलब ट्रायल बैलेंस अगर बन चुका है तब तो बेटा उसका डिफरेंस कहां चला गया हो, सस्पेंस में। तो अगर आप परचेस क्रेडिट कर रहे हैं तो डेबिट तो सस्पेंस ही करना पड़ेगा, suspense to purchase. Next year अगर आप करोगे तो परचेज नहीं आ सकता, suspense to profit and loss adjustment, क्योंकि परचेज प्रॉफिट्स को टच करेगा, suspense to P and L adjustment. This will be the entry for the next year. चलो नेक्स्ट, अगले एरर्स, डेबिट बैलेंस ऑफ नौ सौ रुपए in Ramesh account wrongly considered as credit balance. अब ये क्या एरर हो गया, रमेश अकाउंट में 900 रुपए का डेबिट होना था और हमने सोचो रमेश अकाउंट में हमने 900 का डेबिट बैलेंस कंसीडर करना था, हमने 900 का क्रेडिट बैलेंस कंसीडर कर लिया, गैप कितने का हो गया? अंडरस्टैंड, रमेश अकाउंट में डेबिट बैलेंस था 900 रुपए का, हमने डेबिट तो कंसीडर किया ही नहीं और क्रेडिट कर दिया 900 का, तो गैप हो गया बेटा 1800 रुपए का। तो जब आप ऐसा करते हैं ना रॉन्ग साइड पे, तो आपको हमेशा डबल से उसको चेंज करना पड़ता है। तो फिर इन दैट केस हमने रमेश अकाउंट को डेबिट बैलेंस था 900 का, क्रेडिट कर दिया है, तो हमने क्रेडिट ज्यादा कर दिया, उसको सुधारने के लिए डबल से डेबिट कर दो। डेबिट बैलेंस था, हमने गलती से क्रेडिट किया ना, उसको गलती से क्रेडिट समझाए तो उसे सुधारने के लिए डेबिट कर दो और डेबिट डबल से करो, तो डेबिट होगा बेटा रमेश 1800 से। अगर ट्रायल बैलेंस आप बना बनाए नहीं है तो उसका दूसरा इफेक्ट सस्पेंस में नहीं जाएगा, बराबर है, सस्पेंस बनाया हुआ ही नहीं तो आप एक रेक्टिफिकेशन स्टेटमेंट लिख लोगे, ठीक है। डेबिट साइड में क्या लिखा जाएगा, डेबिट में हम लोग रमेश के डेबिट में लिख देंगे to wrong balance written like this, है ना। सो वहां पे डेबिट में रमेश में 1800 लिख देंगे, टैली हो जाएगा। और अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका होता तो दूसरा इफेक्ट आपको सस्पेंस में देना पड़ेगा, Ramesh to suspense. Next year करोगे तो भी इसमें कुछ भी प्रॉफिट लॉस को टच करने वाला है नहीं, सेम एंट्री होगी रमेश टू सस्पेंस, ठीक है। चलो next, payment side of cash book overcasted off by 900। ये एक बहुत स्पेशल ट्रांजैक्शन है, पता है क्यों मैंने यहां पे रखा है इसे? कैश बुक जो होती है ना, कैश बुक में दो साइड्स होती हैं, receipt side, payment side. Receipt side बोले तो पैसा आने वाली साइड, हो सकता है पैसे आने वाली साइड का आपने ओवरकास्टिंग किया या अंडरकास्टिंग किया। वैसे ही पेमेंट साइड का भी ओवरकास्टिंग अंडरकास्टिंग होता है। अगर आपने रिसीट ओवरकास्ट कर दी यानी आपने रिसीट्स बढ़ा दी यानी कैश बैलेंस बढ़ा दिया है, रिसीट्स अगर अंडरकास्ट कर दी है यानी आपने दिखाया कि हमें कम पैसे आए तो आपने कैश बैलेंस घटा दिया है। अगर आपने पेमेंट साइड को घटा दिया है तो एक्चुअली पेमेंट्स अगर अंडरकास्ट हो गई तो आपके बैलेंस है ना घटता नहीं, बैलेंस बढ़ जाता है। अगर आपने पेमेंट्स की टोटल अंडरकास्ट कर दी यानी पेमेंट्स कम दिखाई तो ऑब्वियस बात है तुम्हारा बैलेंस बढ़ जाएगा। और अगर तुमने पेमेंट्स ओवरकास्ट कर दी, पेमेंट ज्यादा दिखा रहे हो तो बैलेंस तो कम ही हो जाएगा कैश का, लाइक this. ये समझ में आना बहुत जरूरी होता है और इसके इसमें है ना स्टूडेंट्स बहुत मिस्टेक्स करते हैं बेटा, ठीक है। Payment side of cash book overcasted by 900, आपको नहीं क्लिक किया होगा, एक बार फिर से आप रिवाइंड करके जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। सो दो चारों साइड्स होती है, अंडरकास्टिंग ओवरकास्टिंग कुछ भी हो सकता है। हमने पेमेंट को ओवरकास्ट कर दिया है, हमने कैश की पेमेंट दिखाया कि और ज्यादा है, तो पेमेंट अगर आप ज्यादा दिखाओगे तो कैश तो कम ही हो जाएगी, कैश बैलेंस कम हो चुका है। तो उसको सुधारने के लिए अगर आपने पेमेंट ओवरकास्ट कर दी, पेमेंट ज्यादा दिखाई है, ज्यादा क्रेडिट्स दिखाए हैं, तो उसे सुधारने के लिए आपको कैश को डेबिट करना पड़ेगा 900 से। वन साइडेड एरर है तो आप एक स्टेटमेंट से लिख लोगे ट्रायल बैलेंस के पहले। अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है तो फिर आप क्या करेंगे, आपको दूसरा इफेक्ट सस्पेंस में ही देना पड़ेगा, दिस इज वन साइडेड एरर, दूसरा इफेक्ट हमेशा उसका सस्पेंस में ही जाएगा। कैश डेबिट होना है to suspense, trial P and L भी सॉरी फाइनल अकाउंट्स बन जाता तो भी एंट्री सेम ही रहती, कैश टू सस्पेंस, क्योंकि इसमें कोई प्रॉफिट लॉस को टच नहीं कर रहा है। Next, purchase of 900 from Ramesh is entered in the debit of Ramesh account. थोड़ी देर पहले ही सिखाया ना आपने, रॉन्ग साइड अगर कर दिया तो क्या होगा, डबल से रिवर्स, ठीक है। परचेज ऑफ 900, हमने रमेश से परचेज किया, एंट्री क्या होगी, हमने रमेश से परचेज किया, एंट्री होगी purchase to Ramesh. So Ramesh credit होना चाहिए था, रमेश क्या होना चाहिए था, क्रेडिट होना चाहिए था। हमने गलती से डेबिट में लिखा, हमने गलत डेबिट कर दिया है तो सुधारने के लिए क्या करोगे, क्रेडिट ही करोगे ना। हमने गलती से उसे डेबिट में लिखा है तो सुधारने के लिए आप क्या करोगे बेटा, उसको क्रेडिट करोगे। तो हम क्रेडिट करेंगे रमेश को, और वो भी डबल अमाउंट से, 900 का डबल यानी 1800 रुपए से, हम 1800 से उसे क्रेडिट करेंगे, ठीक है। ये ऑब्वियस सी बात है, ट्रायल बैलेंस बनने के पहले ये वन साइडेड एरर है, वन अकाउंट को अफेक्ट करने वाला एरर है, तो वन अकाउंट का ही उसका रेक्टिफिकेशन बनेगा। लेकिन अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका है तो इसका दूसरा इफेक्ट यानी डेबिट वाला सस्पेंस में जाएगा, सस्पेंस टू रमेश, ठीक है। और फाइनल अकाउंट्स के बाद भी यही एंट्री रहेगी। चलो नेक्स्ट, परचेज ऑफ 900 from Ramesh is posted in Ramesh account as 90। ओहो हो, हमने 900 रुपए का परचेज किया रमेश से, परचेज बुक में लिखा, बराबर लिखा, लेकिन रमेश अकाउंट में पोस्टिंग करते टाइम सिर्फ 90 रुपए लिखे। अब रमेश अकाउंट में अगर आप पोस्टिंग करते टाइम सिर्फ 90 लिख रहे हो, एंट्री क्या होती थी, परचेज टू रमेश, तो रमेश क्रेडिट होना चाहिए था, क्रेडिट 900 से होना चाहिए था, आपने सिर्फ 90 से क्रेडिट किया है, यानी आपने कम क्रेडिट किया है बेटा 810 रुपए से, तो उसको सुधारने के लिए क्या करोगे, आपको और क्रेडिट करना पड़ेगा, है ना। रमेश क्रेडिट होना चाहिए था 900 से, आपने क्रेडिट कितना किया, सिर्फ 90, तो आपको और क्रेडिट करना पड़ेगा 810 रुपए से। सो आप क्रेडिट करेंगे 810 से ट्रायल बैलेंस के पहले। अगर ट्रायल बैलेंस बन चुका होगा तो ये तो क्रेडिट ही होगा, डेबिट जाएगा सस्पेंस को, suspense to Ramesh. Next year भी सेम एंट्री होगी, क्योंकि इन इसमें कोई भी अकाउंट ऐसा नहीं है जो प्रॉफिट्स को टच कर रहा हो, प्रॉफिट्स को चेंज करेगा, तो आप एंट्री करेंगे suspense to Ramesh. Next errors, purchase of 900 from Ramesh posted to Rakesh account. Simple सा एरर है, दोनों अकाउंट को, दो अकाउंट को गड़बड़ हो रही है, है ना। एक तो हमने परचेस किया 900 का, ठीक है, एंट्री क्या होगी, परचेज टू रमेश, हमने रमेश से परचेस किया है, परचेज टू रमेश 900, ठीक है, और उसे राकेश में पोस्ट किया है, परचेज टू रमेश, ठीक है, तो हमें रमेश में क्रेडिट करना था, हमने गलती से राकेश को क्रेडिट कर दिया है। सुधारोगे कैसे, राकेश गलत क्रेडिट हुआ है, उसको सुधारने के लिए राकेश डेबिट, और रमेश को क्रेडिट जाना चाहिए था वो आप ले लीजिए। सो राकेश डेबिट रमेश क्रेडिट, समझ में आया एंट्री, सिंपल एज दैट। गलती से राकेश क्रेडिट हुआ तो उसको सुधारने के लिए राकेश डेबिट हो गया, गलती से राकेश क्रेडिट हुआ तो सुधारने के लिए राकेश डेबिट हो गया और रमेश क्रेडिट होना चाहिए था, हमने नहीं किया है तो कर लो, सो रमेश हो जाएगा क्रेडिट, रमेश के, अ, हो जाएगा क्रेडिट। ये तीनों भी इसमें सेम एंट्रीज होंगी, ट्रायल बैलेंस बन जाए तो भी यही और फाइनल अकाउंट्स के बाद भी यही होगी। क्यों? क्योंकि ये वन साइडेड नहीं, ये टू साइडेड एरर है और इसमें एक भी नॉमिनल अकाउंट नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है ये तीनों में भी सेम एंट्रीज होंगी। नेक्स्ट, आप ये तो समझ ही चुके होंगे अभी तक कि फर्स्ट और सेकेंड स्टेज की एंट्री हमेशा सेम रहती है, सिर्फ अगर ये वन साइडेड एरर रहा तो दूसरा इफेक्ट सस्पेंस में चला जाता है सेकंड वाले में, बाकी कोई चेंज नहीं है। सेकंड और थर्ड की भी एंट्रीज एक्चुअली सेम ही रहती है, फर्क सिर्फ इतना है कि सेकंड में अगर कोई आइटम ट्रेडिंग पी एंड एल वाला हो तो उसके जगह बस पी एंड एल एडजस्टमेंट लिख लो। It's very easy. Students क्यों पता नहीं इतना कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं इसमें, इट्स वेरी इजी, ठीक है। I am sure you will also appreciate कि हम कैसे वन बाय वन अगर कर रहे हैं तो हमें एकदम ईजिली समझ रहा है, और बड़े क्वेश्चंस भी हम करेंगे तो आपको पूरा का पूरा क्लैरिटी आ ही जाएगा कि ये किस तरीके से क-, होने वाला है, ठीक है। चलो देखेंगे। परचेज ऑफ नौ सौ रुपए from Ramesh is posted twice in the ledger. दोनों इफेक्ट्स डबल पोस्ट किए गए हैं, यानी आपने एंट्री दो बार पास कर दी, एक बार रिवर्स करो, है ना। आपने सेम एंट्री दो बार पास कर दी तो एक बार आप रिवर्स कर दीजिए तो हो जाएगा। आपने परचेस किया था ना रमेश से, है ना, परचेस किया था तो एंट्री क्या हुई होगी, परचेस टू रमेश। आपने दो बार पास कर दी तो एक बार उल्टा कर दो, रमेश टू परचेज। पहले में भी दो इफेक्ट्स है तो सेम ही एंट्री होने वाली है, रमेश टू परचेज। सिर्फ नेक्स्ट ईयर में परचेज तो आप लिख नहीं पाओगे, तो Ramesh to P and L adjustment, Ramesh to P and L adjustment ये नेक्स्ट ईयर का होगा। Ramesh account having a debit balance of नौ सौ रुपए is omitted to be taken to the trial balance. Ramesh account जिसमें डेबिट बैलेंस है बेटा नौ सौ रुपए का, उसे ट्रायल बैलेंस में ही लिया नहीं है, ठीक है। तो मतलब हम लोगों ने रमेश का डेबिट जो है वो नहीं लिया है, ठीक है, नौ सौ रुपए का। अच्छा, ट्रायल बैलेंस बन चुका है, is omitted to be taken to trial balance, तो ये फर्स्ट स्टेज में तो आप रेक्टिफाई कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि फर्स्ट स्टेज क्या है, before preparation of trial balance. Trial balance बन चुका है तो ये स्टेज आती ही नहीं है। तो ऑब्वियस बात है ट्रायल बैलेंस बन चुका है तो डिफरेंस सस्पेंस में गया होगा, बराबर है। हमने डेबिट बैलेंस लिया नहीं है तो अब डेबिट बैलेंस ले लेंगे, रमेश डेबिट में ले लेंगे, तो सस्पेंस क्या हो जाएगा, credit, Ramesh to suspense, Ramesh to suspense. Clear है। डेबिट जाना चाहिए था, लिया नहीं है तो डेबिट में ले लो पहले तो उसको, रमेश डेबिट, क्रेडिट कहां दोगे, सस्पेंस में दोगे। नेक्स्ट, वैसे ही नेक्स्ट ईयर भी अगर रेक्टिफाई करोगे तो सेम ही चीज होगी, Ramesh to suspense. Ramesh account having a debit balance of नौ सौ rupees entered in the credit column of trial balance. अब तो मैंने आपको कितनी बार बता दिया, साइड अगर आपने गलत कर दी डबल अमाउंट है ना, साइड अगर गलत कर दी तो डबल अमाउंट, तो नौ सौ रुपए का डेबिट होना चाहिए था, हमने नौ सौ क्रेडिट लिख दिया, नौ सौ क्रेडिट लिखा तो सुधारने के लिए तो अठारह सौ डेबिट करोगे, कितना, अठारह सौ डेबिट करोगे, अठारह सौ डेबिट टू सस्पेंस अठारह सौ। फर्स्ट स्टेज में तो आएगा नहीं क्योंकि ट्रायल बैलेंस का ही है। Ramesh account debit to suspense अठारह सौ, गलत क्रेडिट कर दिया हमने, नौ सौ डेबिट की जगह नौ सौ क्रेडिट हुआ, सुधारने के लिए आप डबल से डेबिट मारोगे, Ramesh to suspense, next year भी सेम टू सेम, ठीक है।
नेक्स्ट 16 अलग अलग कैटेगरीज के ऑफ एरर आपको सिखा दिए हैं, लास्ट तीन एरर आपको सिखा रहा हूं, ठीक है। हमने सारे तरीके के ओमिशन, कमीशन, प्रिंसिपल, सब तरीके के एरर्स जो है वो सीख लिए हैं अभी तक, ठीक है। चलो अब मैं आपको कंपेंसेटिंग एरर भी सिखाऊंगा, है ना। The total of debit column of trial balance is overcasted by 900। हमने टोटल मतलब ट्रायल बैलेंस में सब आइटम बराबर थे, सिर्फ ट्रायल बैलेंस की टोटल हम लोगों ने 900 ज्यादा लिख दी। अब टोटलिंग में गड़बड़ है ना, इसको सुधारने का कोई तरीका नहीं है, आपको बस टोटल को चेंज करना होगा। तो ये ट्रायल बैलेंस बनने के पहले तो ये गलत गलती भी नहीं हो सकती, ट्रायल बैलेंस बनने के बाद भी अगर आपने बस टोटलिंग मिस्टेक की है ट्रायल बैलेंस की, तो वो तो आप वापस कैलकुलेट करके वहीं के वहीं लिख दोगे, ठीक है, उसका तो कोई इफेक्ट कहीं जाता ही नहीं है, ठीक है। So no rectification at all. An amount of 900 received from Ramesh is not credited to his account. वापस पढ़िए, ये कंपेंसेटिंग एरर है, यहां पे दो दो एरर्स हैं और ऐसे एरर्स हैं कि एक एरर से दूसरे दो एरर मिलने के बाद ट्रायल बैलेंस टैली हो जाता है। An amount of 900 received from Ramesh is not credited to his account. हमें 900 रुपया रमेश से मिला था, उसके अकाउंट को क्रेडिट नहीं गया, इसको सुधारोगे कैसे? उसको क्रेडिट करना पड़ेगा। टोटल ऑफ सेल्स बुक गलती से 900 ज्यादा है, सेल्स बुक की टोटल सेल्स अकाउंट के क्रेडिट में जाती है, आपने ज्यादा क्रेडिट किया है 900 को, ऑब्वियस बात है आपको सेल्स को डेबिट करना पड़ेगा सुधारने के लिए 900 से। सो, इस एरर में, सेकंड वाले एरर में सेल्स को डेबिट किया जाएगा 900 से, फर्स्ट वाले एरर में रमेश को क्रेडिट करना पड़ेगा 900 से। तो एक्चुअली ये दो अलग-अलग इंडिपेंडेंट एरर्स हैं, लेकिन ये ऐसे एरर्स हैं जिससे ट्रायल बैलेंस टैली होता है। This is a part of compensating errors. तो यहाँ पे दो दो एरर्स है सुधारने के लिए sales account debit to Ramesh. वैसे तो ये ट्रायल बैलेंस बनने के पहले अगर आप मिल जाए आपको ये दोनों एरर्स तो आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन आपने ट्रायल बैलेंस बना लिया है तो भी एंट्री तो यही होगी, sales account debit to Ramesh. Sales में गलत क्रेडिट हुआ है, ज्यादा क्रेडिट हुआ है तो उसे डेबिट कर दिया, और रमेश में क्रेडिट होना चाहिए था, नहीं किया है, कर दो। So sales to Ramesh, sales to Ramesh. Next year क्या होगा आपके दिमाग में आ ही गया होगा, आई एम श्योर। सेल्स क्या नाम इस्तेमाल कर सकते हो क्या? नहीं, सेल्स पी एंड एल को टच करता है, सेल्स प्रॉफिट चेंज करता है, तो इसके जगह पे पी एंड एल एडजस्टमेंट इस्तेमाल करेंगे या प्रायर पीरियड इस्तेमाल करेंगे, prior period item to Ramesh. Okay, so P and L adjustment to Ramesh. Salary paid to Ramesh 900 रुपए is debited to his personal account. ये एरर कौन सा है? प्रिंसिपल, ओमिशन, कमीशन, क्या बेटा? सैलरी नॉमिनल अकाउंट है, उसे हमने गलती से उसके पर्सनल में डाला है ना, this is error of principle. वो बस सिखाने के लिए यहाँ पे रखा हुआ है। हमने गलती से सैलरी उसके पर्सनल अकाउंट में डाल दी, तो ऑब्वियस बात है पर्सनल गलत डेबिट हुआ है उसको क्रेडिट करो, पर्सनल क्रेडिट हो जाएगा रमेश का, और सैलरी डेबिट होना चाहिए था, नहीं किया है, कर दो, salary debit to Ramesh, simple as that, salary debit to Ramesh. देखिए सैलरी आपने पे किया, एंट्री क्या होती थी? सैलरी टू कैश। आपने क्या गलती कर दी? Debited to his personal, so Ramesh to cash कर दिया आपने, तो रमेश गलत डेबिट हुआ है, रमेश को कर दो क्रेडिट, और सैलरी डेबिट होना चाहिए था उसको ऐड कर दो, salary debit to Ramesh, salary debit to Ramesh, salary debit to Ramesh, दोनों सेम ही है, ठीक है। वन साइडेड एरर में बस इधर सस्पेंस आता है, बाकी सेकंड स्टेज में कोई डिफरेंस नहीं है। और बस सैलरी आप इस्तेमाल कर पाओगे क्या नेक्स्ट ईयर? नहीं। नेक्स्ट ईयर अगर आप इसे सुधारने जाएंगे तो इसकी एंट्री बनेगी P and L adjustment to Ramesh नौ सौ रुपए। I am sure you must have appreciated how easy is rectification of errors. The difficult part कहाँ पे है मालूम है? Rectification is not difficult. मैं आपको एक चीज समझा देता हूं, rectification is not difficult, the difficult part is the interpretation of the error itself. गलती क्या हुई है ना, वही स्टूडेंट समझ नहीं पाते हैं, तो उसे रेक्टिफाई कहां से करेंगे? स्टूडेंट की रेक्टिफिकेशन कैपेबिलिटीज में प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है उनके इंटरप्रिटेशन स्किल्स में। आपको वो डेवलप करनी है, और अगर वो डेवलप हो गई तो आप अपने आप बेटा इसमें एक्सेल कर जाओगे। उसको डेवलप करने का एक ही तरीका है, आपको बहुत सारे अलग-अलग वैरायटी ऑफ ऐसे एरर्स वगैरह पढ़ने पड़ेंगे ताकि आपको समझ में आने लगे कि इस स्टेटमेंट में एक्चुअली एरर ये होता है। अंडरस्टैंड? वो धीरे-धीरे आपकी स्किल्स डेवलप होने लगेंगी, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, बड़े क्वेश्चन जो आपके टेक्स्ट बुक से लिए गए हैं, ठीक है। Uh, question number one, how would you rectify the following errors in the books of Rama and Company, assuming you detect the errors before preparation of trial balance? यानी ये स्टेज वन का एरर सिखाने के लिए मैंने लिया है। How would you rectify the following errors in the books of Rama and Company, assuming you detect the errors before preparation of trial balance? The total of purchase book has been undercast by 100 rupees. हमने ट्रायल बैलेंस बनाया नहीं है, है ना? तो ट्रायल बैलेंस बनाते नहीं तो रूल्स क्या है? टू साइडेड एरर के लिए तो journal entry, one sided error के लिए क्या करोगे? वन साइडेड एरर के लिए एक स्टेटमेंट लिखा जाता है और बस आपको एक सिंगल साइडेड इफेक्ट उसका देना होता है और वो टैली हो जाता है। अब परचेज बुक को अंडरकास्ट किया गया है हंड्रेड रुपीज से। परचेज बुक की टोटल कहां जाती है? परचेज अकाउंट के डेबिट में, सही है ना बेटा? परचेज बुक की टोटल कहां जाती है? परचेज अकाउंट के डेबिट में। तो हमने डेबिट में सौ रुपए कम लिखे हैं तो डेबिट कर दो, है ना। तो आप क्या करेंगे, in the books of Rama and company you will debit the purchase account, you will debit the purchase account, वो भी कितने रुपए से? सौ रुपए से। और वहां पे आप इस तरीके का नरेशन लिख सकते हैं, to undercasting of purchase book for the month of for the month of maybe November पकड़ लेता हूं मैं, वहां पे मंथ तो दिया नहीं है, आप कोई भी मंथ अज्यूम कर सकते हैं। नवंबर 21 अभी आपका वही चल रहा है इसलिए मैं वो कंसिडर कर रहा हूं, ठीक है। So to undercasting of purchase book for the month of November 21 we can assume 100 rupees, ठीक है। सो इस तरीके से आप इसे रेक्टिफाई कर सकते हैं। Simple as that, one sided effect है क्योंकि ट्रायल बैलेंस बना नहीं है तो सस्पेंस भी आया नहीं है पिक्चर में। The return inward book has been undercast by 100। Same return inward book की टोटल कहां जाती है? रिटर्न इनवर्ड अकाउंट के डेबिट में जाती है, और ये एरर एक ही अकाउंट में जा रहा है रिटर्न इनवर्ड में, उसकी टोटल हमने कम कर दी है। रिटर्न इनवर्ड बुक की टोटल बेटा रिटर्न इनवर्ड के डेबिट में जाती है और वो हमने डेबिट कम किया है, तो आप और डेबिट कर दीजिए। चलिए, so debit the return inward account, debit the return inward account, ठीक है। और वहां पे आप क्या लिखेंगे बेटा, क्या नाम से लिखोगे? To undercasting, to undercasting of return inward book, return inward book for the month of whatever, जो भी मंथ होगा, लाइक this. और कितना रुपया? 50 rupees, 50 rupees. Next, let's move to the next one. A sum of 250 rupees written off as depreciation on machinery has not been debited to depreciation account. ढाई सौ रुपए मशीन का डेप्रिसिएशन हमने राइट ऑफ कर दिया है, मतलब मशीन से तो हम क्रेडिट कर चुके हैं, मशीन अकाउंट से हटा चुके हैं, लेकिन हमने डेप्रिसिएशन को डेबिट नहीं किया। मशीनरी का डेप्रिसिएशन का एंट्री क्या होता है? Depreciation account debit to machinery. हम मशीनरी में क्रेडिट कर चुके हैं लेकिन हमने डेबिट अभी तक किया नहीं है, तो डेबिट आप डेप्रिसिएशन को कर देंगे, खत्म। डेबिट द डेप्रिसिएशन अकाउंट, ठीक है। कितने से डेबिट करोगे बेटा? ढाई सौ रुपए से डेबिट करोगे, और क्या लिखोगे? To omission of posting of entry dated whatever, ठीक है। इस तरीके से लिख के खत्म कर देंगे, है ना। आपको ऐसा नरेशन लिखना है बस जो आपको समझ में आ सके, दैट्स इट, है ना। बस वैसा आपको नरेशन लिखना, आपको और एग्जामिनर को obviously. Next, A payment of 75 rupees for salaries to Mohan has been posted twice to salaries account. तो हमने सिर्फ सैलरी अकाउंट में, अगेन वन साइडेड एरर है, हमने सैलरी अकाउंट में दो बार पोस्टिंग कर दी है, दो बार सैलरी को डेबिट कर दिया है। तो एक बार आप क्या करेंगे बेटा, सैलरी अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, क्रेडिट द सैलरी अकाउंट, ठीक है। कितने से? ऑब्वियस बात है 75 रुपीज से। और वहां पे क्या लिखोगे? To double posting of uh, salary paid to Mohan on whatever date, ठीक है, लाइक दिस, है ना। सो, इस तरीके से आप आराम से कर सकते हैं बेटा, इज वेरी वेरी इजी। बस एरर को समझिए और रेक्टिफाई करने की कोशिश करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के कुछ देखिए मैंने कुछ कुछ क्वेश्चंस में ना बेटा, कुछ कुछ क्वेश्चंस में एडजस्टमेंट्स बहुत सिंपल थी और हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर ली थी, तो फिर आपका Revisionlecture का पर्पस फुलफिल नहीं हो रहा था, तो मैंने जो इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स हैं वो यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, है ना। So let's move to the next question. The following errors were found in the books of Ram Prasad and Sons. Errors were located before preparation of trial balance. Give the necessary entries to correct them. Error कब लोकेट हुए? ट्रायल बैलेंस बनने के पहले लोकेट हुए। एरर्स कब लोकेट हुए बेटा? ट्रायल बैलेंस बनने के पहले लोकेट हुए, यानी सेम स्टेज, स्टेज वन है ये। अगर वन साइडेड एरर रहा तो एक स्टेटमेंट लिखोगे और टू साइडेड एरर रहा तो जर्नल एंट्री लिखोगे। चलिए, वैसे वन साइडेड एरर का मैंने पहला क्वेश्चन रखा है, ये क्वेश्चन आपको यही सिखाने के लिए कि सेकंड स्टेज मतलब फर्स्ट स्टेज में दो इफेक्ट्स वाले रहेंगे तो क्या करोगे। 500 paid for furniture purchased has been charged to ordinary purchase account. 500 रुपए हमने किस चीज के लिए लिए? फर्नीचर परचेज करने के लिए, और उसे कहां डाल दिया है? ऑर्डिनरी परचेज में डाल दिया है। ये गलती है, हमने गलती से परचेज को डेबिट कर दिया है, तो इसे सुधारेंगे बेटा। This is the second question format. हमने गलती से परचेज को डेबिट कर दिया है, बराबर है। 500 पेड फॉर फर्नीचर wrongly charge, या गलती से चार्ज हो गया बेटा परचेज को, तो परचेज तो आपको क्रेडिट करना पड़ेगा, बराबर है, क्रेडिट तो आपको परचेज करना पड़ेगा, और डेबिट किसको जाना चाहिए था? हमने फर्नीचर खरीदा था, फर्नीचर को डेबिट नहीं किया, तो आप डेबिट कर दीजिए। Furniture account debit, furniture account debit to purchase 500 rupees, ठीक है, 500 रुपीज। नरेशन अगर आप बोलेंगे बेटा, नरेशन बहुत ईजी है, I am sure आप इसे बना लेंगे। नरेशन आप इस तरीके का लिख सकते हैं, बीइंग, आपको सिर्फ इतना लिखना है, इसके पीछे बीइंग लिख दो और पूरा ये लिख दो, उसके आगे बस इतना लिखना है, now rectified, simple as that. इससे इजी नरेशन और कुछ नहीं होता। Being 500 paid for furniture charge to our purchases now rectified, now rectified, बस इतना करना होता है, अपने को कुछ नहीं करना होता है नरेशन में, है ना। Repairs were made were debited to building account for by for 50 rupees. Repairs किया था, गलती से बिल्डिंग डेबिट हो गई, तो अगर बिल्डिंग गलती से डेबिट हो गई तो बिल्डिंग तो आपको चेंज करना ही पड़ेगा, बराबर ना। बिल्डिंग अकाउंट आपको क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट करना पड़ेगा 50 से, और डेबिट किसको जाना चाहिए था जो आपने डाला नहीं है। रिपेयर्स अपन ने किया था तो एंट्री होनी चाहिए थी रिपेयर्स टू कैश, अपन ने गलती से बिल्डिंग टू कैश कर दी हुई है, तो बिल्डिंग को हमने रिवर्स कर दिया, बिल्डिंग को क्रेडिट कर दिया, और रिपेयर्स डेबिट होना चाहिए था जो आपने किया नहीं है, तो कर दीजिए।
Repairs account debit to building account 50 50, ठीक है, simple as that. Next, so आप देख रहे हैं कि टू साइडेड एरर्स बहुत इजी होते हैं रेक्टिफाई करने के लिए। An amount of 100 withdrawn by the proprietor, 100 रुपए उसने विड्रॉ किए, drawings to cash for his personal use has been debited to trade expenses. Now understand, wrong entry क्या हो गई? उसने करना था ड्राइंग्स टू कैश, करना क्या चाहिए था? ड्राइंग्स टू कैश। क्या कर दिया उसने? उसने ट्रेड एक्सपेंस में डेबिट कर दिया, ट्रेड एक्सपेंस टू कैश कर दिया। चलो कैश में तो बराबर गया है, कैश को इग्नोर करो, ट्रेड एक्सपेंस गलती से डेबिट हुआ ना, सुधार दो उसको, क्रेडिट कर दो। ट्रेड एक्सपेंस गलती से डेबिट हुआ, पहले तो इसको क्रेडिट कर दीजिए आप, ट्रेड एक्सपेंस को क्रेडिट कर दीजिए 100 रुपए से। और डेबिट किसको पड़ेगा बेटा? जहां जाना चाहिए था वो ड्राइंग्स था, ड्राइंग्स अकाउंट में जाना चाहिए था, तो drawings account debit to trade expense 100 rupees, ठीक है। It's as simple as that, okay, it's really very simple. आपको बस थोड़ा प्रैक्टिस का इसका जरूरत पड़ता है और कुछ नहीं। वैसे ट्रिक्स हमेशा ध्यान में रखिए, कैसे पता है? चार्ज टू परचेजेस यानी डेबिटेड टू परचेजेस, तो ऑब्वियस सी बात है परचेज डेबिट है तो इसको सुधारने के लिए परचेज क्रेडिट होगा, तो दूसरा ऑटोमेटिकली यहाँ दिया होता है। रिपेयर्स गलती से बिल्डिंग डेबिट है ना, बिल्डिंग क्रेडिट, गलती से ट्रेड एक्सपेंस डेबिट है तो ट्रेड एक्सपेंस क्रेडिट। मतलब आपको एरर का रेक्टिफिकेशन कई हद तक क्वेश्चन खुद ही बता देता है, बस थोड़ा सा आपको स्मार्ट रहना है उसको पता करने के लिए। Let's move to the next question, ठीक है। अब ये बड़े क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, वो पहले के इजी क्वेश्चन थे, स्टेज 1 के ज़्यादा एग्जाम्स में आते नहीं है, इसलिए मैं उस पर ज़्यादा स्ट्रेस नहीं दिया Revisionlecture में, समझाया आपको पूरा है। 19 पहले तो एग्जाम्पल सिखाया कि स्टेज 1 में कैसे किया जाता है, दो हमने क्वेश्चंस भी देखे टेक्स्ट बुक्स के, और अब हम लोग क्वेश्चन 3 जो सेकंड कैटेगरी है उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। Correct the following errors found in the books of mister Dutt. The trial balance was out by rupees 493 excess credit. The difference thus has been posted to a suspense account. An amount of 100 received from D Das. आपको बहुत सारे एरर्स दिए गए हैं, ठीक है, बहुत सारे एरर्स हैं, E F G H I बराबर है। सो, आपको काफ़ी सारे एरर्स दिए गए हैं। चलिए 9 एरर्स हैं, एक एक करके करना जो है स्टार्ट करते हैं। चलिए, correct the following errors in the books of mister Dutt. The trial balance was out by 493 excess credit. अच्छा, 493 एक्सेस क्रेडिट है तो सस्पेंस अकाउंट अगर मैं बना रहा हूं, सोचो आप ट्रायल बैलेंस में क्रेडिट ज्यादा है, ट्रायल बैलेंस में क्रेडिट ज्यादा है, तो बैलेंस करने के लिए मुझे सस्पेंस तो डेबिट में ही लिखना पड़ेगा ना, मुझे सस्पेंस बेटा डेबिट में ही लिखना पड़ेगा। तो मैं यहां पे लिखूंगा to difference in trial balance, कितना लिखूंगा बेटा, to difference in trial balance 493 rupees. और इसकी डेट क्या है, डेट तो कुछ दिया हुआ नहीं है तो हम डेट इग्नोर करते हैं यहाँ पे।
ठीक है। To difference in trial balance 493 rupees मैंने डेबिट में लिखा है। डेबिट में क्यों लिखा है? ट्रायल बैलेंस की टोटल जो है ना वो 493 क्रेडिट ज्यादा है, तो मुझे बैलेंस करने के लिए डेबिट में 493 जो है वो लिखना पड़ा। चलिए, an amount of 100 rupees was received from D Das on 31 December 15 but omitted to enter in the cash book. अब आपको इस पे स्ट्रेस डालना चाहिए, आपको ये सोचना पड़ेगा कि इसका एक इफेक्ट मिस हुआ या दो इफेक्ट। मैंने आपको पहले ही सिखाया है कि सब्सिडियरी बुक्स में अगर नहीं हुआ है, सब्सिडियरी बुक्स एक जर्नल होती है, अगर उसमें ही नहीं लिखा है तो उसके दोनों इफेक्ट्स नहीं हुए होंगे। तो अगर omitted to be recorded in cash book तो उसके दोनों इफेक्ट्स मिस हुए होंगे। तो हमने बेसिकली 100 रुपए जो रिसीव हुआ उसको कभी लिखा ही नहीं है, लिख लो, सिंपल एज दैट, है ना। लिख लीजिए बेटा, एंट्री क्या होगी, कैश अकाउंट डेबिट, एंट्री होगी cash account debit to D Das, है ना। समझ में आ गया, cash account debit to D Das 100 रुपए। कैसे पता किया? कैश बुक में ही आपने नहीं लिखा है, यानी आपने जर्नल में नहीं लिखा, जर्नल में नहीं लिखा तो दोनों इफेक्ट नहीं हुए, simple as that. The total of return inward book has been cast 100 rupees short. Return inward book की टोटल 100 रुपए कम है। रिटर्न इनवर्ड बुक की टोटल जाती कहां पे है? रिटर्न इनवर्ड के डेबिट में। रिटर्न इनवर्ड के डेबिट में हम लोगों ने सीखा है, रिटर्न इनवर्ड की टोटल रिटर्न इनवर्ड के डेबिट में जाती है, तो डेबिट आपने 100 कम किया है तो और डेबिट कर दो उसको, तो ये एंट्री हो जाएगी return inward account debit, return inward account debit 100 रुपए, ठीक है। और इसका दूसरा इफेक्ट कहाँ जाएगा? ऑब्वियस बात है ट्रायल बैलेंस बन चुका है और हमने इसका डिफरेंस सस्पेंस में डाला है, this a one sided error, तो आपको इसे सुधारने के लिए कहां लेना पड़ेगा? टू सस्पेंस अकाउंट 100 रुपए। कहां लोगे? टू सस्पेंस अकाउंट 100 रुपए। मैंने सस्पेंस अकाउंट भी बनाया है आपको समझाने के लिए, सस्पेंस क्रेडिट हो रहा है तो मैं सस्पेंस के क्रेडिट में जाके लिखूंगा बाय रिटर्न इनवर्ड अकाउंट 100 रुपए, बाय रिटर्न इनवर्ड अकाउंट बेटा 100 रुपए, है ना। चलो let's move to the next one. Purchase of an office table costing 300 has been passed through the purchase day book. हम लोगों ने ऑफिस टेबल खरीदा, एंट्री क्या होनी चाहिए थी? फर्नीचर टू पार्टी, है ना। लेकिन हमने गलती से परचेज बुक में लिख दिया, यानी परचेज टू पार्टी, ठीक है, purchase to the vendor. So furniture to vendor होना चाहिए था, हमने परचेज टू वेंडर किया है, मतलब वेंडर अकाउंट में तो बराबर गया है, पार्टी अकाउंट में बराबर गया है, लेकिन परचेज आपका गलती से डेबिट हो गया है, तो परचेज को आपको करना पड़ेगा बेटा क्रेडिट। मैंने रॉन्ग इफेक्ट रिवर्स कर दिया, करेक्ट इफेक्ट क्या होना चाहिए था? फर्नीचर में जाना चाहिए था, ये नहीं गया है तो आप डाल दो फर्नीचर अकाउंट डेबिट, कितना बेटा 300 टू परचेज 300। आया समझ में? Furniture to purchase, simple as that. This is a two sided error, this is a बेटा टू साइडेड एरर।
चलिए, there is a two sided error. Purchase में जाना चाहिए था, नहीं गया, आपने लिख दिया अभी, है ना, सो सॉरी, परचेज में गलती से हमने डेबिट कर दिया था, तो अब अपन परचेज क्रेडिट कर दिए, वो रेक्टिफाई हो गया, बराबर है। और उसके बाद फर्नीचर में डेबिट होना चाहिए था जो आपने किया नहीं है, तो अब अपन ने फर्नीचर डेबिट कर दिया है। 375 paid for wages to workman for making show cases has been charge to wages account. Show cases भी बेटा फर्नीचर का ही एक पार्ट होता है, ठीक है। सो 375 हमने वेजेस दी थी वर्कमैन को, किस चीज के लिए? शोकेस बनाने के लिए, यानी फर्नीचर बनाने के लिए। तो एंट्री क्या होनी चाहिए थी? फर्नीचर टू कैश, बराबर ना। अगर आप कोई कैपिटल एसेट बनाते हैं उसके लिए अगर वर्कर को कुछ देते हो तो आपको उस एसेट में ही डालना पड़ता है, तो आप एंट्री करना, आपको एंट्री करना चाहिए था फर्नीचर टू कैश, आपने कर दिया wages to cash has been charge to wages account, तो वेजेस गलत डेबिट हो गया है। तो ऑब्वियस सी बात है हम इसे सुधारेंगे कैसे? हम सबसे पहले हमारा रॉन्ग इफेक्ट जो है बेटा उसे सुधार रहे हैं। टू वेजेस अकाउंट कितना रॉन्ग इफेक्ट 375 का, और अब राइट इफेक्ट जो हमने नहीं किया वो कर देते हैं। फर्नीचर हमने शोकेस बनाया है तो हमारी एंट्री होनी चाहिए थी फर्नीचर टू कैश, तो फर्नीचर में जाना चाहिए था, वो गया नहीं है, डाल दो। सो फर्नीचर अकाउंट डेबिट आ जाएगा यहाँ पे 375। Okay, so furniture to wages. इन सब का किसी का भी पोस्टिंग सस्पेंस में नहीं है, सिर्फ एक का ही सस्पेंस में था, वो हम कर चुके हैं। Next fifth error, a purchase of 67 has been posted to the trade payables as 60। हम लोगों ने 67 का माल खरीदा, एंट्री क्या होगी? परचेज टू पार्टी, है ना, या टू क्रेडिटर, 67 होना चाहिए, बराबर है। लेकिन हमने ट्रेड पेएबल में, हमने क्रेडिटर में 60 ही क्रेडिट किया, यानी सिर्फ 60 ही क्रेडिट किया, तो भाई 7 रुपए क्रेडिट उसका बाकी है, क्रेडिट कर दो। So to trade payable account कितना? टू ट्रेड पेएबल अकाउंट बेटा 7 रुपए इसको क्रेडिट करना था, कर दीजिए। आपने 67 क्रेडिट करना चाहिए था, 60 किया, 7 रुपए कम है क्रेडिट, तो क्रेडिट कर दो उसको। और फिर डेबिट किसको जाएगा? ऑब्वियस बात है सस्पेंस अकाउंट को। डेबिट किसको जाएगा बेटा? सस्पेंस अकाउंट को डेबिट पड़ेगा। Suspense account debit to trade payable, और सस्पेंस हम बनाए हुए हैं, सस्पेंस डेबिट हो रहा है, तो to trade payables account, to trade payables account 7 रुपए, ठीक है, टू ट्रेड पेएबल्स अकाउंट 7 रुपए। चलिए let's move to the next one. Cheque of 200 रुपए received from PC Joshi has been dishonoured and was pass to the debit of allowances account. हमें 200 रुपए का चेक मिला था पीसी जोशी से, पहले ही मिल चुका था, वो डिसऑनर हो गया। तो हम डिसऑनर की एंट्री क्या करेंगे?
हम चेक डिसऑनर की एंट्री क्या करेंगे? हमारा, हमने ऑब्वियस बात है चेक जब जमा किया होगा तो बैंक ऑलरेडी डेबिट कर चुके होंगे। तो अब अपन क्या करेंगे बेटा, अपने को पीसी जोशी से चेक मिला हुआ है, ठीक है, तो अब अपना उससे फिर से लेना निकलेगा क्योंकि वो चेक तो पास ही नहीं हुआ, तो अपनी एंट्री होनी चाहिए PC Joshi to bank. PC Joshi से लेना निकलेगा और बैंक अकाउंट क्रेडिट करना पड़ेगा क्योंकि बैंक में पैसे आए ही नहीं। लेकिन हमने पीसी जोशी को डेबिट करने के जगह पे अलाउंसेस डेबिट कर दिया। हमारी एंट्री होनी चाहिए थी पीसी जोशी टू बैंक, हमने क्या कर दी, अलाउंसेस टू बैंक। तो जो गलत बैंक में तो बराबर गया है, बैंक को आप छोड़ दो, अलाउंसेस गलत डेबिट हुआ है इसको क्रेडिट कर दो, और पीसी जोशी डेबिट हुआ नहीं वो डेबिट कर दो, तो PC Joshi debit to allowances, this will be the entry, है ना। PC Joshi account debit to allowances account दो सौ रुपए, ठीक है। So as simple as that. Let's move to the next one. Thousand paid for purchase of a motorcycle for mister Dutt, मतलब उसके पर्सनल यूज के लिए बेटा हमने हजार रुपए का एक मोटरसाइकिल खरीदा है और उससे मिसलेनियस एक्सपेंस में डाल दिया है, ठीक है। हजार रुपए का फॉर मिस्टर दत्त, धंधे के लिए नहीं खरीदा है, मिस्टर दत्त के पर्सनल यूज के लिए खरीदा हुआ है। तो हजार रुपए का मोटरसाइकिल मिस्टर दत्त के लिए हमने खरीदा, गलती से उसे मिसलेनियस एक्सपेंस में डाला। एंट्री क्या होनी चाहिए थी बेटा, अपन उसके लिए खरीद रहे हैं तो ड्रॉइंग्स डेबिट, बराबर ना, ड्रॉइंग्स डेबिट हो जाता था, ड्रॉइंग्स टू कैश, और हमने क्या कर दिया, मिसलेनियस एक्सपेंसेस टू कैश। तो कैश में तो बराबर गया है, कैश कैश सेम है, उसको छोड़ दो आप। मिसलेनियस एक्सपेंस गलत डेबिट हुआ है, इसको आप क्रेडिट कर दो पहले तो, तो to miscellaneous expenses, to miscellaneous expenses, ये गलत डेबिट हो गया था तो इसे क्रेडिट कर रहे हैं हजार रुपए से, और किसको डेबिट जाना चाहिए था जो हमने नहीं किया, ड्राइंग्स, तो करेक्ट इफेक्ट ऐड कर दीजिए, ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट, तो drawings account debit to miscellaneous expenses, this will be the entry, ठीक है। चलिए let's move to the next one. Goods amounting to 100 rupees has been returned by a customer were taken to inventory, no entry in respect thereof was made into the books. ठीक है, हम लोगों को सौ रुपए का माल कस्टमर से वापस आ गया, बराबर ना, सौ रुपए का माल कस्टमर से वापस आ गया और उसकी एंट्री हुई नहीं है, इट्स अ कंप्लीट ओमिशन, तो बस एंट्री पास कर दीजिए, दोनों भी इफेक्ट नहीं हुए तो एंट्री पास कर दीजिए। तो एंट्री क्या बनेगी, भाई सेल्स रिटर्न आया है तो एंट्री क्या करोगे, कस्टमर से आया है ना, सेल्स रिटर्न आया हुआ है तो एंट्री क्या करेंगे अपन, एंट्री करेंगे sales return account debit to party, sales return account debit to party यानी टू ट्रेड रिसीवेबल्स या टू कस्टमर अकाउंट। आप कुछ भी लिख सकते हैं बेटा, आप कस्टमर भी लिख सकते हो, आप ट्रेड रिसीवेबल्स भी लिख सकते हो। So to customers account 100 100। And last, a sale of 200 to Singh and Company was wrongly credited to their account. हम लोगों ने 200 का माल बेचा था सिंह एंड कंपनी को, गलती से क्रेडिट कर दिया। आपको पता है रॉन्ग साइड में आप करते हो तो डबल अमाउंट से चेंज करना होता है, याद है ना। सो, गलती से हमने उसे क्रेडिट कर दिया, उसने खुद ने बोल दिया कि हमने गलती क्या की है, हमने गलत क्रेडिट किया है। सुधारोगे कैसे, डेबिट करके। तो सिंह एंड कंपनी को डेबिट कर दीजिए, सिंह एंड कंपनी को डेबिट कर दीजिए। कितने से डेबिट करोगे, डबल अमाउंट से, चार सौ रुपए से, और उसका दूसरा इफेक्ट देने को कुछ है नहीं, तो आप क्या करेंगे, टू सस्पेंस अकाउंट, है ना, टू सस्पेंस अकाउंट, और कितना, चार सौ रुपए। चलिए इसका पोस्टिंग भी हम सस्पेंस में कर लेते हैं। सस्पेंस क्रेडिट हो रहा है by Singh and company, by Singh and company, by Singh and company चार सौ रुपए, और ये आपका सस्पेंस अकाउंट ऑटोमेटिकली टैली हो जाता है। ठीक है, ये आपका सस्पेंस अकाउंट बेटा ऑटोमेटिकली टैली हो जाता है। Let's move to the next question, come on. ठीक है, इनफ क्वेश्चंस रखे मैंने आपके पूरे प्रैक्टिस के लिए। The trial balance of mister W N H failed to agree. The difference of 20,570 was put into suspense pending investigation, which disclosed that purchase return day book, अच्छा उसने एरर्स उसके बारे में ए, उसके बाद एक के बाद एक बताए हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन रखने का एक स्पेशल पर्पस है। एक बार हम लोग सब एरर्स एक एक करके पढ़ते हैं। Purchase return book correctly total correctly entered and total at 6160 had not been posted to ledger. Discount received has been debited to discount allowed. Sales under added है, क्रेडिट सेल किया था लेकिन कस्टमर को अलग डेबिट हुआ है। व्हीकल जो 7000 में खरीदा था डिप्रिशिएट होके 1200 हो गया, वो 1500 में बेचा है in the beginning of year. No entries other than in bank account had been passed. Next, an accrual of 560 rupees for telephone charges has been completely omitted. Bad debt है कुछ तो भी 1560 का जो राइट ऑफ नहीं हुआ है। प्रोविजन बनाना है ट्रेड रिसीवेबल्स का जो ट्रायल बैलेंस में 23390 पे थे with a credit provision of 2320। बस ये सबसे स्पेशल एडजस्टमेंट है, मैं आपसे झूठ नहीं कर रहा हूं, मैंने इसी एडजस्टमेंट के लिए ये क्वेश्चन यहाँ पे रखा हुआ है। The tools bought for 1200 had been inadvertently debited to purchases और प्रोप्राइटर ने कुछ पर्सनल यूज के लिए विड्रॉवल किया है जिसका एंट्री हमने नहीं किया। That is easy.
रिक्वायर्ड, आपको क्या रिक्वायर्ड है? You are required to pass rectification entries without narration to correct the above errors before preparing annual accounts. तो एनुअल अकाउंट्स बनाने के पहले, it's not in the next year, it's in the current year itself, लेकिन आफ्टर द ट्रायल बैलेंस, ठीक है, बिफोर प्रिपेयरिंग एनुअल अकाउंट्स है। सो और ये कैसे पता चला? क्योंकि उसने पहले लाइन में ही लिखा है कि अपन ने सस्पेंस में उसको डाल दिया है। Prepare a statement showing effect of rectification on the reported net profit before correction of this errors. तो इसका इफेक्ट प्रॉफिट्स पे क्या होगा वो भी आपको पूछा गया है। तो चलिए देर किस बात की है, शुरुआत करते हैं। The trial balance of W and H failed to agree, difference of 2570 was put into suspense. लेकिन उसने ये नहीं बताया कि उसने डेबिट में लिखा है या क्रेडिट में। तो हम क्या करें, हम एक ही चीज कर सकते हैं कि हम जो सस्पेंस अकाउंट बना रहे हैं यहाँ पे सस्पेंस अकाउंट की ओपनिंग लाइन को ब्लैंक छोड़ दें। क्वेश्चन में उसने पूछा तो नहीं है सस्पेंस अकाउंट बनाने के लिए, लेकिन आपको वर्किंग नोट में बनाना ही चाहिए, आपको बेटा वर्किंग नोट में बनाना ही चाहिए, ठीक है, चेक करने के लिए क्यों मैच हो रहा है या नहीं। Next, purchase return day book had been correctly entered and total at 6160 but not posted to the ledger. मतलब परचेज रिटर्न बुक की टोटलिंग वोटलिंग तो बराबर की, लेकिन परचेज रिटर्न बुक की पोस्टिंग की ही नहीं। परचेज रिटर्न बुक की पोस्टिंग कहाँ जाती है? परचेज रिटर्न बुक की पोस्टिंग जाती है परचेज रिटर्न के क्रेडिट में, बराबर है। तो वो हमने किया नहीं है, कर लो, है ना, वो हमने किया नहीं है तो कर लो। So to purchase return account, अब ये तो हो गया to purchase return account 6160। Problem ये है मैं डेबिट किसको करूं, ये तो वन साइडेड एरर है। परचेज बुक की टोटल, परचेज रिटर्न की टोटल परचेज रिटर्न के क्रेडिट में तो लिख दी, लेकिन डेबिट में किस में जाएगा? So suspense account debit, suspense account debit, suspense account debit 6160। तो सस्पेंस टू परचेज रिटर्न। तो चलिए सस्पेंस के डेबिट में जाके पोस्ट कर दें। मैं एक लाइन ऊपर की ब्लैंक छोड़ रहा हूं क्योंकि मुझे पता नहीं है कि वो ओपनिंग बैलेंस डेबिट में है या क्रेडिट में है, तो मैं यहां पे ब्लैंक छोड़ रहा हूं उसको 6160। और इसकी डेट कुछ दी है क्या? उसकी डेट कुछ दी नहीं है, नहीं तो डेट भी हम डाल देते थे। Anyways, discount received 1320 had been debited to discount allowed, ठीक है, डिस्काउंट रिसीव्ड है बेटा 1320 का, जो डिस्काउंट रिसीव्ड के क्रेडिट में जाना था, हमने डिस्काउंट अलाउड के डेबिट में लिख दिया। उसने खुद ने बोला है कि उसने क्या गलती की है, उसने डिस्काउंट अलाउड के डेबिट में लिखा है। तो पहले तो डिस्काउंट अलाउड को क्रेडिट कर दो आप, टू डिस्काउंट अलाउड, इसको तो सुधार देते हैं पहले। जितना आपको समझ में आता है बेटा उतना तो करते चले जाने का कभी भी, है ना। अच्छा, डिस्काउंट रिसीव्ड, डिस्काउंट रिसीव्ड के कहाँ जाता है? क्रेडिट में जाता है, ठीक है। तो उसने डिस्काउंट रिसीव्ड क्रेडिट करना चाहिए था, जो उसने किया नहीं है। सो टू डिस्काउंट रिसीव्ड भी आ जाएगा यहाँ पे, टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट, वो भी 1320, और इसका पूरा दूसरा का इफेक्ट जो है वो कहाँ जाने वाला है?
इसका दूसरा इफेक्ट जाएगा सस्पेंस अकाउंट में। कहाँ जाएगा बेटा? सस्पेंस अकाउंट में, और वो भी इसका डबल। आपको वैसे तो मैंने ये भी रूल सिखाया है कि आपने अगर गलत किताबों में लिखा तो फिर ऑब्वियस सी बात है डबल इफेक्ट्स आपको करना पड़ता है, और दोनों या तो साथ में क्रेडिट होते हैं या साथ में डेबिट होते हैं। डिस्काउंट अलाउड में भी सेम रूल एप्लीकेबल है। अगर आपने अलाउड का रिसीव्ड में लिखा तो या तो दोनों साथ में डेबिट होने हैं या तो साथ में क्रेडिट होने हैं। सो 1320 1320 दोनों को हमने रिवर्स रिवर्स कर मतलब डिस्काउंट रिसीव्ड पोस्ट कर दिया और अलाउड वाला रिवर्स कर दिया, ठीक है। दूसरा इफेक्ट उसका सस्पेंस में। तो चलिए सस्पेंस के डेबिट में जाके लिख देंगे, सस्पेंस के बेटा डेबिट में जाके लिख देंगे 1320 1320, ठीक है, 1320 बेटा 1320। चलिए आगे, a credit sale of चौदह सौ, so sorry, the sales account had been under added by 10,000। हमने सेल्स अकाउंट की अंडर टोटलिंग की है, सेल्स अकाउंट की अंडर कास्टिंग हुई हुई है, तो सेल्स अकाउंट की टोटल जाती कहाँ है? सेल्स अकाउंट के क्रेडिट में जाती है। तो हमने सेल्स अकाउंट के क्रेडिट में कम फिगर लिखा है, तो आप सेल्स को क्रेडिट कर दो तभी तो वो सुधरेगा, बराबर है, तभी तो करेक्ट होगा। हमने गलती से सेल्स को कम क्रेडिट किया है, अंडर एडेड है, तो आपको उसे सुधारने के लिए सेल्स को क्रेडिट करना होगा। Credit the sales account, okay, so credit sales account by how much? By 10,000. Correct, uh, correct the sales account by 10,000. ठीक है, तो फिर ऑब्वियस बात है आप डेबिट किसको करोगे? आपको डेबिट करना पड़ेगा सस्पेंस अकाउंट को, ठीक है। हमने गलती से सेल्स की टोटल कम कर दी है, तो सेल्स अकाउंट को सही किया, सेल्स अकाउंट के क्रेडिट में लिखा 10,000 और डेबिट किया सस्पेंस को, ठीक है, डेबिट किया बेटा सस्पेंस को। तो इधर सस्पेंस के डेबिट में to sales account, to sales account 10,000। चलिए, वैसे तो सब डेबिट ही डेबिट दिख रहे हैं, तो इसका मतलब वो 20,000 जो डिफरेंस था ओपनिंग और क्रेडिट में ही आने वाला है, ठीक है। चलो करेंगे आगे। Credit sale of 1470 has been debited to the customer account at 1740। हमने एक क्रेडिट सेल किया था 1470 रुपए का, जिसे कस्टमर अकाउंट में 1740 डाल दिया गया, यानी हमने कस्टमर अकाउंट को ज्यादा डेबिट किया है, तो कस्टमर अकाउंट को क्रेडिट कर लो, है ना, कस्टमर अकाउंट को क्रेडिट कर दो। तो टू ट्रेड रिसीवेबल्स अकाउंट कितना, ऑब्वियस बात है हमें सत्रह, हमने 1470 डालना था, लेकिन हमने 1740 डाल दिया, यानी 270 से ट्रेड रिसीवेबल्स को क्रेडिट कर दीजिए। डेबिट किसको होगा? डेबिट करने के लिए तो कोई है नहीं, तो सस्पेंस अकाउंट को ही आपको डेबिट करना पड़ेगा। This is a one sided error, है ना। Suspense account debit to trade receivables. So credit sale था, ज्यादा डेबिट हो गया तो अपन ने रिवर्स कर दिया उसे कस्टमर से। Suspense account debit to trade receivables, again suspense के डेबिट में पोस्ट करना पड़ेगा टू ट्रेड रिसीवेबल्स 270 रुपीज। सब डेबिट में ही आ रहे हैं बाय चांस।
Vehicle bought originally for 7000 four years ago depreciated to 1200 रुपए हैज बीन सोल्ड फॉर 1500 रुपए। एक व्हीकल है 7000 का जो खरीदा था और उसको डेप्रिशिएट करते करते अपने किताबों में वो अब 1200 पे पड़ा है। कितने पे? 1200 पे। उसे हमने 1500 में बेच दिया, 300 रुपया profit in the beginning of year. तो करंट ईयर के डेप्रिसिएशन का भी कोई सवाल नहीं। No entries other than in the bank account has been passed. अगर आप ये असेट बेचते हैं तो एंट्री क्या होनी चाहिए थी? बैंक अकाउंट डेबिट, बैंक में आपको 1500 रुपए मिलते, बराबर है, बैंक डेबिट बाय 1500। और क्रेडिट किस किस को करते? एक तो व्हीकल क्रेडिट हो जाता था, व्हीकल वो 1200 रुपए का ही था और बचा 300। आप किसको क्रेडिट करते? आप करते to P and L on sale of vehicle 300 रुपए, to profit loss on sale of vehicle आप 300 रुपए करते। ये हमारी एंट्री होनी चाहिए थी। बैंक अकाउंट डेबिट 1500, बैंक में हमें 1500 मिले, व्हीकल गया 1200 का, टू व्हीकल अकाउंट 1200, to profit loss on sale of vehicle 300 रुपए। लेकिन उसने क्लियरली लिख के दिया है कि हमने सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज पास की है और वो भी है बैंक अकाउंट में, हमने एक ही इफेक्ट पास किया बैंक अकाउंट में, बाकी कोई एंट्री हमने पास नहीं की। मतलब सिर्फ हमने डेबिट किया, मतलब सिर्फ हमने बैंक को डेबिट किया, ये क्रेडिट किया ही नहीं है। कर डालो क्रेडिट, फिनिश, है ना। तो इसको क्रेडिट करोगे तो क्या एंट्री बनेगी? अगेन डेबिट में तो आपको सस्पेंस ही लेना पड़ेगा क्योंकि डेबिट तो पहले ही हो चुका था, उसका क्रेडिट ही आपने किया नहीं था। तो अब आप क्रेडिट कर रहे हैं to vehicle account, to vehicle account 1200 and to profit on sale of vehicle, to profit on sale of vehicle that is 300। तो फिर व्हीकल में कितना जाए, सस्पेंस में कितना जाएगा बेटा? 1500 रुपए। तो सस्पेंस अकाउंट के डेबिट में जाके आप फिर से लिखेंगे to vehicle, to profit on sale of vehicle account 1200 और 300। So this way it can be done. ठीक है, इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट, चलिए आगे चलेंगे। An accrual of 560 rupees for telephone charges has been completely omitted. Accrual है मतलब outstanding telephone charges है। आपने फाइनल अकाउंट्स में ऐसी एंट्रीज बहुत की हैं, आउटस्टैंडिंग को हमने अभी तक रिकॉर्ड ही नहीं किया, तो रिकॉर्ड कर लीजिए। This is a dual sided error, it's not a one sided error. हमने पूरा उसका अक्रूअल रिकॉर्ड ही नहीं किया है, तो उसका एंट्री आ जाएगा टेलीफोन चार्जेस, बराबर, telephone charges account debit to outstanding expenses या आउटस्टैंडिंग टेलीफोन चार्जेस, या आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में ही डाल देता हूँ बेटा, एक आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस अकाउंट कितने का है? 560, 560।
560, 560, like this. Let's move to the next one, which is the most important adjustment. Bad debt of 1560 had not been written off. Provision for doubtful debt should have been maintained at 10% of trade payables, which are shown in the trial balance at 23,390 with a credit provision for bad debts at 2320. सबसे पहले उसने कहा कि आपको बैड डेट को राइट ऑफ करना है 1560। इसकी एंट्री करते हैं। Bad debts account debit 1560 to trade receivables account 1560 to trade receivables account 1560। अब आपको क्या करना है, मेन चीज अब है, उसने कहा है कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स 10% होना चाहिए ट्रेड रिसीवेबल्स का, और वो ट्रेड रिसीवेबल्स ट्रायल बैलेंस में थे 23,390 और आपके ट्रायल बैलेंस में क्रेडिट प्रोविजन भी थी 2320 की। कोई ऑर्डिनरी स्टूडेंट क्या करता है बेटा, कोई भी ऑर्डिनरी स्टूडेंट वो इसका 10% निकालने की कोशिश करता है और वो देखता है कि भाई इन दोनों का जो गैप है उसको रिकॉर्ड कर लो। यही सबसे बड़ी गलती होती है। समझने की कोशिश करिए, ये ट्रेड रिसीवेबल्स का बैलेंस ट्रायल बैलेंस का दिया हुआ है। ट्रायल बैलेंस जब बना था तब का डिफरेंस कितना था वो भी आपको दिया हुआ है, वो भी बेटा आपको दिया हुआ है 20,570। मतलब ट्रायल बैलेंस जब बना था ना उस टाइम पे ये एरर के रेक्टिफिकेशंस नहीं हुए थे, बराबर, उसके बाद में हुए। मतलब ये जो 23,390 का बैलेंस है ये RectificationOfErrors के पहले का है। और हमने मालूम है, हमने जो एंट्रीज पास की, आप देखो हमने जब ये वाली एंट्री पास की थी ना, ये 270 वाली, ये सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा, हमने ये जो 270 वाली एंट्री पास की थी उसमें आपका ट्रेड रिसीवेबल क्रेडिट हुआ हुआ है। हमने जो बैड डेट बुक किया है इसमें भी आपका ट्रेड रिसीवेबल क्रेडिट हो चुका है। तो 23,390 ये जो ट्रेड रिसीवेबल थे जो ट्रायल बैलेंस में खड़े थे, जब रेक्टिफिकेशन स्टार्ट ही नहीं हुआ था उस टाइम पे 23,390 थे। आपको इसका 10% नहीं लेना है, आपको इस 23,390 में से ये दोनों पहले कम करने पड़ेंगे, क्योंकि इसमें भी trial trade balance sorry trade receivable credit हुआ है और इस एंट्री में भी ट्रेड रिसीवेबल क्रेडिट हुआ है। ये रेक्टिफिकेशंस के पहले का था, लेकिन हमें तो 10% रेक्टिफिकेशन के बाद जो ट्रेड रिसीवेबल बचेगा उसका लेना होगा। तो आप कैलसी पे लीजिए बेटा 23,390 बराबर है। ये रेक्टिफिकेशन के पहले का ट्रायल, अ, ट्रेड रिसीवेबल। अब हम निकालते कि सही ट्रेड रिसीवेबल क्या है, उसमें से 270 कम कर लो जो हमने पहला रेक्टिफिकेशन किया, और उसके बाद 1560 भी कम कर लीजिए, तो हमारा ये बच रहा है 21,560। कितना बच रहा है? 21,560। इसका ये करेक्टेड ट्रेड रिसीवेबल है, इसका 10% अपने को प्रोविजन चाहिए है, इसका 10% बेटा आपको प्रोविजन चाहिए, इसका 10% होता है 2156। कितना होता है? 2156। इतना अपने को प्रोविजन चाहिए, बराबर। और आपका प्रोविजन ऑलरेडी कितना है? 2320 रुपए का प्रोविजन है। आपको चाहिए सिर्फ 2156 और आपका प्रोविजन है 2320, एक्स्ट्रा प्रोविजन है अपना, डिडक्ट कर लीजिए 2320, ये आंसर आ रहा है 164। ये कितना आ रहा है? 164। तो 164 का एक्स्ट्रा प्रोविजन है, उसे रिवर्स करके पी एंड एल भेजना पड़ेगा। सो एंट्री बनेगी provision for bad debts, provision for bad and doubtful debts, bad debts में ही डाल देते हैं, provision for bad debts account debit 164 to P and L account 164। ठीक है, इसे फिर से प्रॉफिट में डाल दिया, प्रोविजन हमारी कम हो जाएगी। मैं वापस समझा देता हूं बेटा, सबसे इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है ये, ठीक है। हमने कैसे किया, आपको यहां पे लिखकर दिया हुआ था कि ट्रेड रिसीवेबल्स का बैलेंस ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ है 23,390, लेकिन ट्रायल बैलेंस बन जाने के बाद हमने दो दो रेक्टिफिकेशंस किए। हमने सबसे पहले 270 का रेक्टिफिकेशन किया था यहाँ पे, जो कस्टमर को एक्स्ट्रा डेबिट हो गया था, याद है, ये कस्टमर को बेटा एक्स्ट्रा डेबिट हो गया था, तो हमने उसे कम किया था, तो ट्रेड रिसीवेबल कम हो गया ना, हमारा कस्टमर कम हुआ है ना, ट्रेड रिसीवेबल कम हो गया, तो हमारा ट्रेड रिसीवेबल 23,390 बचा ही नहीं, इसमें से 270 पहले वो कम हुए, फिर 1560 ये कम हो गए, तो हमारा ट्रेड रिसीवेबल और नीचे आ गया। और उसके बाद में ये ट्रेड रिसीवेबल बचा था बेटा 21,560 का, और उसका 21,560 का हमने 10% निकाला जो कि 2156 था। मतलब हमें प्रोविजन सिर्फ 2156 रखनी थी, लेकिन प्रोविजन ऑलरेडी 2320 दी थी, तो प्रोविजन ऑलरेडी ज्यादा दी हुई है, तो हमने 164 रिवर्स कर दी। एंट्री क्या बनी इसकी, इसकी एंट्री बन गई बेटा, अ, profit and, uh, so sorry provision for bad debts account debit to P and L account. So it is like this. ये बहुत ट्रिकी था, इसलिए बेटा ये वाला आपको मैंने खुद ने करवा दिया यहाँ पे, ठीक है। मैंने आपसे कहा है बेटा आपके टेक्स्ट बुक्स में सारी जो ट्रिकी एडजस्टमेंट्स है वो मैंने यहाँ कवर कर ली है। Tools bought for 1200 has been inadvertently debited to purchases.
इसमें कुछ सस्पेंस है नहीं तो सस्पेंस में तो कुछ गया नहीं। टूल्स हमने गलती से परचेजेस में डेबिट कर दिया, उसने खुद ने कहा है कि हमने गलती से परचेज डेबिट किया है ना, पहले तो इसको सुधार लो, जो इजी होता है ना वो पहले कर लेने का। टू परचेज अकाउंट, ये बात हमेशा याद रखना बेटा, ये एग्जाम के ट्रिक होती है, एग्जाम में हर स्टेप का मार्किंग है, अगर आपकी आधी एंट्री राइट है तो आधा मार्क मिल जाएगा आपको, फिक्र मत करिएगा, ठीक है। सो टू परचेज अकाउंट जो अपने को आ रहा है उतना तो कर लो आप, गलती से डेबिट हुआ है ना, सही किसको जाना चाहिए था, टूल्स में जाना चाहिए था, लूज टूल्स में जाना चाहिए था, वो हमने किया नहीं है, तो लूज टूल्स अकाउंट डेबिट वो कर लीजिए 1200 टू परचेजेस 1200, ठीक है, simple as that. Next, proprietor ने कुछ गुड्स विड्रॉ किए, उसकी एंट्रीज ही की नहीं है तो उसकी एंट्री कर लीजिए। प्रोप्राइटर ने गुड्स विड्रॉ किए और आपने उसकी एंट्री की नहीं है तो कर लो। प्रोप्राइटर विड्रॉ करेगा तो एंट्री क्या होता है, ड्राइंग्स टू परचेजेस, ठीक है। So drawings account debit purchase account कितना, 1907, ठीक है। चलिए और अब चेक करते हैं क्या ये हमारा मैच हो रहा है। बीस हजार पाँच सौ सत्तर सारे डेबिट ही डेबिट आए तो ऑब्वियसली बात है ये डिफरेंस इन ट्रायल बैलेंस तो यही होगा। By difference in trial balance कितना, बीस हजार पाँच सौ सत्तर, ठीक है, बीस हजार पाँच सौ सत्तर। चेक करते हैं क्या डेबिट्स और क्रेडिट्स मैच हो रहे हैं। अरे वाह, डेबिट और क्रेडिट का टोटल बिल्कुल मैच कर रहा है बेटा, इसका मतलब अपना आंसर बिल्कुल सही है। चलिए let's move to the next question. वैसे उसने ये भी कहा था कि एक ऐसा स्टेटमेंट बनाओ जिससे आपको ये पता चले कि इसका इफेक्ट क्या होगा प्रॉफिट्स पे। वैसे मैं आपको ये चीज़ समझा दूं, इसका आंसर आपके टेक्स्ट बुक में भी दिया हुआ नहीं है, लेकिन मैं आपको ज़रूर बताना चाहता हूं कि इसके इम्पैक्ट क्या होंगे प्रॉफिट्स पे। आपने पहले रेक्टिफिकेशन पे परचेज रिटर्न क्रेडिट क्रेडिट किया। परचेज रिटर्न क्रेडिट करना मतलब आपने परचेज रिटर्न बढ़ा दिया। परचेज रिटर्न अगर बढ़ेगा यानी आपका परचेज का खर्चा घटेगा तो आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा, पहले वाले से आपके प्रॉफिट्स बढ़ जाएंगे 6160। दूसरे में आपने अलाउड को क्रेडिट किया यानी खर्चा क्रेडिट किया, आपने इनकम भी क्रेडिट की यानी खर्चा घटाया और प्रॉफिट भी बढ़ाया, दोनों में आपका प्रॉफिट बढ़ने वाला है। सेल्स क्रेडिट हुआ है, सेल्स आप बढ़ा रहे हो, प्रॉफिट बढ़ेगा। सस्पेंस टू ट्रेड रिसीवेबल्स ये पर्सनल अकाउंट है, इससे प्रॉफिट पे कोई इंपैक्ट नहीं होता। इसमें प्रॉफिट हुआ था वो आपने रिकॉर्ड नहीं किया, जब आप रिकॉर्ड करोगे तो प्रॉफिट्स बढ़ जाएंगे। टेलीफोन चार्जेस खर्चा आप रिकॉर्ड करने जा रहे हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस तो पर्सनल अकाउंट है। टेलीफोन चार्जेस जो अकाउंट होता है वो ऑब्वियस बात है एक खर्चे का अकाउंट, आप खर्चा डेबिट कर रहे हैं यानी प्रॉफिट इससे कम हो जाएंगे।
ठीक है, प्रॉफिट्स इससे कम हो जाएंगे बेटा 560 से। Bad debt to trade receivable, नुकसान आप बुक कर रहे हैं, प्रॉफिट कम हो जाएगा, और पी एंड एल इधर क्रेडिट हो रहा है तो प्रॉफिट क्या होने वाला है बेटा, बढ़ने वाला है, ठीक है। Loose tools to purchase, purchase आप घटा रहे हो, प्रॉफिट बढ़ेगा। ड्राइंग्स टू परचेज, परचेज आप घटा रहे हो, प्रॉफिट बढ़ेगा, ठीक है। तो ये उसका रियल इंपैक्ट होता है प्रॉफिट्स वगैरह पे, ठीक है। सो वो भी हमने डिस्कस कर लिया, आपके टेक्स्ट बुक्स में उसका आंसर नहीं था। Anyways, question number 5, pass the rectification errors for the for pass the rectification entries for the following errors located after preparation of trial balance. To be very frank, ये जिस क्वेश्चन से मैंने लिया है ना उसमें और भी बहुत एडजस्टमेंट्स थी, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट और ट्रिकी वाली ये दो थी, तो वो मैं यहाँ पे करवाने जा रहा हूँ, ठीक है। A sale of 200 रुपए made to Ghanshyam was correctly entered in the sales day book but wrongly posted to the debit of Radheshyam. हमने सेल किया 200 का, किसको किया? घनश्याम को किया। सेल्स में तो बराबर गया, लेकिन गलत पोस्ट किया गया है और वो भी राधेश्याम को डेबिट हुआ 20 से, ठीक है। सबसे पहले हमारा रूल है कि जो गलत डेबिट हुआ है उसे आप क्रेडिट कर दो। चलो, जो गलत डेबिट हुआ है बेटा उसको आप क्रेडिट कर दो टू राधेश्याम, है ना। इसे गलत क्रेडिट हो गया है टू राधेश्याम अकाउंट, इसे गलत क्रेडिट हुआ बेटा कितने से, 20 से, गलत डेबिट हुआ 20 से, तो हमने इसे सुधार दिया क्रेडिट करके 20 रुपए से, ठीक है। नेक्स्ट, सेल था घनश्याम को, घनश्याम के डेबिट में जाना चाहिए था, नहीं गया है, कर डालो घनश्याम अकाउंट डेबिट कितना, 200 रुपए टू राधेश्याम, राधेश्याम किस, ठीक है। और इसके बाद बेटा अब ये आप देखो कि ये डेबिट हुआ 200 से, ये क्रेडिट हुआ सिर्फ 20 से, क्योंकि इसको 200 का सेल हुआ था तो 200 से डेबिट होना था, इसे 20 से क्रेडिट हो रहा है क्योंकि ये 20 से ही डेबिट हुआ, तो 180 का जो डिफरेंस है वो सस्पेंस में जा रहा है। आप ये रेक्टिफिकेशन एंट्रीज कब कर रहे हो, ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद, तो सस्पेंस तो बनाया हुआ ही है, सो टू सस्पेंस अकाउंट 180, ठीक है, टू सस्पेंस अकाउंट बेटा 180, it is as simple as that. और ये वाला एक बहुत ही ट्रिकी एडजस्टमेंट था, ठीक है, जो जनरली बच्चों को नहीं समझ में आता। Bad debts aggregating 450 were written off during the year in the sales ledger but were not adjusted in the general ledger. यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज समझाना चाहता हूँ। देखिए, बड़ी-बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो तीन तरीके के लेजर्स रखती हैं।
सेल्स लेजर जिसमें सारे कस्टमर्स के अकाउंट होते हैं। किसके अकाउंट होते हैं? कस्टमर्स के अकाउंट। सेल्स अकाउंट नहीं होता, सिर्फ कस्टमर्स अकाउंट। नाम उसका सेल्स लेजर है लेकिन सेल्स अकाउंट नहीं होता यहां, सिर्फ कस्टमर्स अकाउंट होते हैं। परचेज लेजर जिसमें सारे क्रेडिटर्स या सप्लायर के अकाउंट होंगे, और जनरल लेजर में बाकी के ऑल अदर अकाउंट, यानी बैड डेट हो गया, सेल्स हो गया, परचेज हो गया, वो सब जनरल लेजर में होता है। उसने कहा कि बैड डेट्स एग्रीगेटिंग साढ़े चार सौ, बैड डेट जो साढ़े चार सौ के है वो राइट ऑफ किए गए सेल्स लेजर में, मतलब कस्टमर अकाउंट से राइट ऑफ हो चुके हैं लेकिन were not adjusted in general ledger. Bad debt write off करने की एंट्री होती है bad debt to customer, bad debt to party. तो कस्टमर में आप राइट ऑफ कर चुके हैं लेकिन बैड डेट में आपने डेबिट नहीं किया है, तो बस इसका एंट्री आ गया bad debt to suspense account, bad debt account debit to suspense account. ठीक है, आई एम श्योर आपको समझ में आ गया होगा। ये ट्रिकी इसलिए क्योंकि स्टूडेंट्स लोगों को यही पता नहीं होता कि ये सेल्स लेजर क्या है और जनरल लेजर क्या है। सेल्स लेजर में सारे कस्टमर के अकाउंट होते हैं और जनरल लेजर में सारी, सारे बाकी के अकाउंट हो जाते हैं। ठीक है, तो सेल लेजर में हम राइट ऑफ कर चुके हैं, यानी कस्टमर से आप राइट ऑफ कर चुके हो लेकिन नुकसान आपने बैड डेट में अभी तक डाला नहीं है, तो बस बैड डेट को डेबिट कर दो, आ गया बेटा आंसर। ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। और अब मैं सेकंड कैटेगरी के बेटा काफी क्वेश्चंस करवा चुका आपको, अब थर्ड कैटेगरी की तरफ बढ़ते हैं। थर्ड कैटेगरी के भी मैंने दो क्वेश्चंस रखे हैं, दोनों अच्छे बड़े हैं, इंपॉर्टेंट भी हैं। ठीक है, सो चलिए देर किस बात की है, सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Mister A closed his books on thirtieth September 2014 in spite of a difference in trial balance. The difference was 830 rupees, the credits being short. It was carried forward in a suspense account. Okay, so carry forward हुआ सस्पेंस अकाउंट में, मतलब in 2015 the following errors were located. ओ हो हो, मतलब ये ईयर क्लोज हो गया है और अगले ईयर में आप डिफरेंस जो है वो ढूंढ रहे हैं। समझने की कोशिश करिए, आप RectificationOfErrors करने जा रहे हैं। ये थर्ड कैटेगरी के क्वेश्चन है। सो 830 क्रेडिट शॉर्ट है, 830 क्रेडिट शॉर्ट है, डेबिट ज्यादा होगा तो ऑब्वियस बात है सस्पेंस क्रेडिट में होगा। तो मैं सस्पेंस अकाउंट के सबसे पहले क्रेडिट में आ जाता हूं, यहां पे डेट डाल देता हूं बेटा thirty first October 2014, first October 2014, ठीक है, क्योंकि ये सितंबर 30 को कंप्लीट हुआ है ना, तो एक अक्टूबर ही ऑब्वियसली अगली डेट आएगी। और बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन कितना, आठ सौ तीस रुपए, आठ सौ तीस रुपए। A sale of तेईस सौ to Lala posted to the credit of Mrs Mala.
सेल कितने का हुआ बेटा? 2300 का हुआ लाला को। कहां पोस्ट कर दिया? क्रेडिट ऑफ मिसेस माला, बराबर ना बेटा? कहां पोस्ट कर दिया? क्रेडिट ऑफ मिसेस माला। तो सेल एक तो गलत आपने पोस्ट किया माला के क्रेडिट में, इसको सुधार दो, ठीक है, इसको सुधार दो। सो, आपने गलत उसको क्रेडिट किया है तो पहले तो वो डेबिट हो जाएगी बेटा माला, माला अकाउंट डेबिट कितना? 2300। लाला को सेल किया था तो लाला तो ऐसे भी डेबिट होना चाहिए था, तो लाला अकाउंट डेबिट 2300। इफेक्ट कहां जाएगा? To suspense account 4600, to suspense account बेटा 4600, लाइक दिस, है ना। तो सस्पेंस हमारा क्रेडिट हो रहा है, तो सस्पेंस के क्रेडिट में जाके लिखेंगे, सस्पेंस के क्रेडिट में जाके क्या लिखेंगे? By Mala account and by Lala account, by Mala by Lala 2300 2300, ठीक है। नेक्स्ट, ये सब 2015 में हुआ हुआ है। अब 2015 में कौन से डेट पे ये अपने को पता नहीं है। Next, the total of return inward book for July 10 1240 was not posted in the ledger. मतलब जुलाई का जो 1240 का, एक्चुअली आई गेस वो ईयर में टाइपिंग मिस्टेक है, ये 2014 होना चाहिए, ठीक है। Anyways the total of return inward book जो 1240 का है वो पोस्ट हुआ ही नहीं। रिटर्न इनवर्ड कहां आता है बेटा? रिटर्न इनवर्ड की टोटल डेबिट में आती कभी भी, वो पोस्ट हुई ही नहीं। तो यानी आपको रिटर्न इनवर्ड को डेबिट करना पड़ेगा सुधारने को, बराबर है। लेकिन समझने की कोशिश करिए, मैं पहले है ना नॉर्मल रेक्टिफिकेशन पास करता हूं। एक मिनट, मैंने अभी पूरी बनाई नहीं एंट्री, आप ध्यान दीजिए। अगर आप करंट ईयर में इसे रेक्टिफाई करते तो इसका आंसर कुछ इस तरीके से आता। अगर आप करंट ईयर में इसे सुधारते तो रिटर्न इनवर्ड अकाउंट डेबिट हो जाता था बेटा 1240 टू सस्पेंस अकाउंट, क्योंकि वन साइडेड अगेन 1240 है ना, ये आप करते थे क्योंकि एक ही इफेक्ट इसका मिस हुआ है, रिटर्न इनवर्ड की टोटल नहीं आई, रिटर्न इनवर्ड के डेबिट में वो आती है। लेकिन return inward account profit and loss को टच करता है और हम ये नेक्स्ट ईयर सुधारने जा रहे हैं, तो हम लोग ये अकाउंट यूज कर सकते हैं क्या? हम लोग रिटर्न इनवर्ड इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो हम इसके जगह पे क्या यूज करेंगे? Profit and loss adjustment account. क्या इस्तेमाल करोगे? Profit and loss adjustment account debit to suspense करोगे 1240। तो हमने दोनों भी अकाउंट यहाँ पे बनाए हुए हैं। प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट के डेबिट में लिखेंगे टू सस्पेंस 1240 और सस्पेंस के क्रेडिट में लिखेंगे by profit and loss adjustment account 1240।
ठीक है। सो इस तरीके से बेटा आप जो है वो कर सकते हैं। 1240 return P and L adjustment account debit to suspense, so P and L adjustment के डेबिट में लिखा और सस्पेंस के क्रेडिट में। Next, freight paid on a machine 5600 posted to the freight account as 6500 और उस पर 10% डेप्रिसिएशन भी है। तो चलिए इसे सुधारते हैं। सबसे पहले तो उसने कहा कि 5600 का फ्रेट पे किया था मशीन पे, was posted to the freight account. यहाँ पे दो दो गलतियां हुई है, एक तो अमाउंट में भी गलत है और अकाउंट में भी गलत है। आपको देखिए, मैं पहले कभी भी ऐसे ही सिखाता हूं कि करंट ईयर में सुधारते तो क्या होता और नेक्स्ट ईयर में करोगे तो आप नाम खाली थोड़े से चेंज कर दोगे बस। तो चलिए अगर अपन इसे सुधारते, फ्रेट हमने पे किया था मशीन पे 5600, ठीक है, तो एंट्री क्या होनी चाहिए थी, machine account debit to cash, लेकिन हमने फ्रेट अकाउंट डेबिट कर दिया वो भी 6500, तो फ्रेट अकाउंट गलत डेबिट हुआ है, पहले इसे सुधारेंगे। याद रखिए मैं पहले ऐसे सिखा रहा हूं कि अगर अगर आप करंट ईयर में करोगे तो क्या होगा, फ्रेट अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा 6500 से, बराबर है, और मशीन अकाउंट डेबिट होना चाहिए था 5600 से, मशीन अकाउंट डेबिट हो जाता था बेटा 5600 से, और जो डिफरेंस है 900 का वो चला जाता था to suspense, so sorry to suspense नहीं बाय सस्पेंस, यानी सस्पेंस अकाउंट डेबिट 900, ठीक है। सो सस्पेंस अकाउंट डेबिट 900, मशीन अकाउंट डेबिट 5600, टू फ्रेट 6500। ये आप कब करते, जब आप करंट ईयर में रेक्टिफिकेशन करते, लेकिन हम तो रेक्टिफिकेशन करंट ईयर में कर ही नहीं रहे, हम नेक्स्ट अकाउंटिंग पीरियड में कर रहे हैं। मशीन अकाउंट रियल अकाउंट है, चेंज नहीं होगा, सस्पेंस चेंज नहीं होगा, लेकिन फ्रेट के जगह पे आपको क्या इस्तेमाल करना पड़ेगा, पी एंड एल एडजस्टमेंट, क्योंकि फ्रेट प्रॉफिट्स को चेंज करता है। तो अब चलिए फटाफट पोस्टिंग करते हैं। सस्पेंस के डेबिट में 900 रुपए, सस्पेंस के डेबिट में बेटा लिखा जाएगा टू पी एंड एल एडजस्टमेंट 900 रुपए, बराबर है। और पी एंड एल एडजस्टमेंट के क्रेडिट में तो आपको दो दो चीजें लिखनी है, by machine by suspense, by machine, by machine account, by suspense account 5600 और 900, ठीक है, ये हो गया। लेकिन इन मशीन्स पे 10% का डेप्रीसिएशन भी चार्ज होता था। अगर हम ये लास्ट ईयर गलती नहीं करते तो लास्ट ईयर डेप्रीसिएशन तो क्लेम करते ना उस पर, बराबर है। अगर हम लोग लास्ट ईयर में 5600 का मशीन रिकॉर्ड कर लेते थे तो लास्ट ईयर उस पर डेप्रीसिएशन आता था और डेप्रीसिएशन की एंट्री होती थी depreciation account debit to machine account बराबर है। ये एंट्री आप करते थे लास्ट ईयर में, ये हमने की नहीं है, तो अब अपन कर रहे हैं बेटा 560 560। लेकिन लास्ट ईयर में करोगे तो, तो डेप्रिसिएशन टू मशीन बराबर है, करंट ईयर में डेप्रिसिएशन पी एंड एल को उड़ाता है, बराबर पी एंड एल को चेंज करता है, तो आप इसके जगह क्या इस्तेमाल करोगे, P and L adjustment account debit to machine 560। So P and L adjustment के डेबिट में आके लिखिए to machine account 560 rupees, बराबर है, ठीक है। आई एम श्योर आपको भी बेटा समझ में आ गया, to machine account 560 rupees. Next, while carrying forward, uh, while carrying forward the total in the purchase account to the next page, 65,590 was written instead of 56,950। मतलब परचेज था 56,950 का, हमने लिख दिया 65,590। परचेज था बेटा 56 का, हमने परचेज बहुत ज्यादा लिखा। अगर आप इसे करंट ईयर में रेक्टिफाई करते तो परचेज हमने बढ़ा दिया है, तो परचेज तो आपको कम करना पड़ता था, तो टू परचेज अकाउंट आप लिखते और डेबिट पड़ जाता था सस्पेंस को, बराबर है, डेबिट आ जाता था सस्पेंस को। और कितने का, 65,590 माइनस 56,950 यानी 8640 का, 8640 का। अब सस्पेंस तो ठीक है, परचेज लिख सकते हैं कि अपन नेक्स्ट ईयर में नहीं लिख सकते क्योंकि वो पी एंड एल चेंज करेगा। So suspense account debit to P and L adjustment 8640, suspense के डेबिट में जाओ और वहां लिखेंगे to P and L adjustment, suspense के डेबिट में जाओ बेटा, वहां लिखेंगे to P and L adjustment 8640 और पी एंड एल एडजस्टमेंट के क्रेडिट में लिखा जाएगा बाय सस्पेंस 8640। चलिए आगे, ठीक है। सो हमने गलती से परचेज अकाउंट को क्या कर दिया बेटा, बढ़ा दिया है, तो परचेज क्रेडिट हो गया और सस्पेंस डेबिट, लेकिन परचेज के जगह पे हमने नाम इस्तेमाल किया पी एंड एल एडजस्टमेंट, तो suspense to P and L adjustment, suspense के बेटा डेबिट में लिखा और पी एंड एल एडजस्टमेंट के क्रेडिट में। चलिए, a sale of machine on credit to Mehta 9000 was not entered in the books of at all, books at all. The book value of the machine was 6750, यानी हमने 9000 का आ, मशीन जो है वो बेचा और वो भी मेहता को, उसका बुक वैल्यू था 6750 रुपीज। एंट्री क्या होती अगर आप करंट ईयर में इसे रेक्टिफाई करते, मेहता अकाउंट डेबिट 9000 to machine account, excuse me, to machine account 6750 to profit and loss, to profit on sale of machine, to profit on sale of machine account 2250, ये उसका एंट्री होता करंट ईयर में अगर आप इसे सुधारते। लेकिन याद रखिए, ठीक है, ये आप अगर सुधारते तो बेटा ये वाला एंट्री होता।
लेकिन हम लोग ये अज्यूम कर रहे हैं यहाँ पे, सो सॉरी, ये अगर आप करंट ईयर में सुधारते तो ये वाला एंट्री होता, लेकिन ये आप नेक्स्ट ईयर चेंज कर रहे हैं तो इसका एंट्री होगा मेहता अकाउंट डेबिट, पर्सनल है चेंज नहीं होगा, मशीन अकाउंट रियल है चेंज नहीं होगा, लेकिन profit and loss on sale of machine के जगह पे आप क्या नाम दे देंगे, to P and L adjustment account, है ना। क्या नाम दोगे बेटा यहाँ पे, to P and L adjustment account 2250। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ यहाँ पे, मैंने एक अजम्पशन किया है कि ये जो मशीन का सेल है ये एट एंड ऑफ ईयर हुआ है और ये book value at end of year after depreciation है। अगर आप ये अज्यूम करते हैं कि ये डेप्रिसिएशन इस पर पास नहीं हुआ है तो आपको डेप्रिसिएशन का भी एंट्री करना चाहिए, ठीक है। वो अपने को ना करना पड़े इसीलिए मैंने ये अज्यूम किया है कि ये एट ईयर एंड हुआ था और डेप्रिसिएशन के बाद का दिया हुआ है, ठीक है। तो कोई चिंता नहीं अपने को, याद रखिए। सो, सब कुछ पोस्ट हो गया, सिर्फ इसमें अभी अपन ने 8640 का तो पोस्टिंग किया था, ये लास्ट एंट्री का मैंने अभी पोस्टिंग नहीं किया है। P and L adjustment 2250 credit हुआ, तो पी एंड एल एडजस्टमेंट के क्रेडिट में मैं लिखूंगा by Mehta account, by Mehta account कितना आएगा वो 2250। और अब इनका बैलेंसिंग कर लेते हैं। बेटा साफ दिख रहा है सस्पेंस अकाउंट टैली नहीं हो रहा, सस्पेंस अकाउंट टैली नहीं हो रहा, अपन ने सारा पोस्टिंग जो है वो करेक्ट किया हुआ है, ठीक है, तो ये टैली नहीं हो रहा, इसका मतलब there is some by balance carry down, यानी यहाँ पे एरर्स और भी हैं। यहाँ पे बेटा एरर्स जो है ना वो और भी हैं, तो हम लोग इसका पूरा क्लोजर नहीं कर सकते। 2870 इसका बैलेंस छोड़ दिया और टू बैलेंस कैरी डाउन, यहाँ पे तो आप देख सकते हैं 17,390 यहाँ पे है, उसमें से ये कम कर लिया। वैसे एक बात बोलता हूँ, अगर ये क्लोज हो चुका होता था ना सस्पेंस, तो अपन इस पी एंड एल एडजस्टमेंट को भी क्लोज करके कैपिटल में ट्रांसफर करते। आखिर तो ये प्रॉफिट्स ही है, तो ये कैपिटल में ट्रांसफर हो जाते थे। प्रॉफिट्स बोलो लॉस बोलो जो भी है, ये प्रॉफिट है इस बार, क्योंकि ऑब्वियस बात है क्रेडिट्स आर हायर, सो ये आप प्रॉफिट्स में यानी कैपिटल में ट्रांसफर कर चुके होते, ठीक है। This way you can do this. आप ऐसा भी अज्यूम कर सकते हैं कि हम ये वाला अभी कैपिटल में ट्रांसफर करें, ठीक है, लेकिन मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कुछ एरर्स पेंडिंग है तो वो बैलेंसिंग करना सही नहीं लगता, इसलिए हम लोग नहीं कर रहे हैं। और अब लास्ट क्वेश्चन है बेटा मिस्टर रॉय का, again he was unable to agree the trial balance, ठीक है, just give me a second.
Mister Roy was unable to agree the trial balance last year, wrote off the difference to P and L. Now this is something again special. Mister Roy ने ट्रायल बैलेंस वो टैली नहीं कर पाया। कायदे से ट्रायल बैलेंस टैली नहीं करेगा तो सस्पेंस में जाएगा, लेकिन उसने क्या किया, वो जो जो भी डिफरेंस आया ना वो पी एंड एल में डाल दिया। कहां डाल दिया? पी एंड एल में। मतलब ठीक है, सस्पेंस में पहले बैलेंसिंग किया भी होगा उसने, वो डिफरेंस लास्ट में सस्पेंस को पी एंड एल में डाल के क्लोज कर दिया है, तो सस्पेंस अकाउंट है नहीं अभी। There is no opening balance in suspense account. Try and understand. Next year, he appointed a chartered accountant who examined the old books and found the following mistakes. ठीक है, so there is no opening balance in a suspense account. Remember this. इसको कैसे करना है, मैं आपको एक सिंपल सा यहां पे मेथड आपको सजेस्ट कर दूं। पहले आप सारे एरर्स का रेक्टिफिकेशन जैसे करते थे वैसे ही करोगे, कोई चेंज नहीं। जहां पी एंड एल एडजस्टमेंट आएगा वहां पी एंड एल एडजस्टमेंट, जहां सस्पेंस आएगा वहां सस्पेंस, कोई चेंज नहीं। सिर्फ ईयर एंड पे दोनों अकाउंट अपने को क्लोज कर देने हैं, सस्पेंस भी और पी एंड एल एडजस्टमेंट भी, दोनों को कैपिटल में डाल के बंद, फिनिश। ईयर बिगिनिंग में उनका कोई बैलेंस नहीं था ना, तो ईयर एंड पे भी मत छोड़ना, दोनों को इस रॉय के कैपिटल में डाल के क्लोज कर देना। बस इसको समझाने के लिए ये क्वेश्चन मैंने यहां रखा है। क्वेश्चन बड़ा है थोड़ा सा, क्वेश्चन बेटा बड़ा है थोड़ा सा, सो इसको समझाने के लिए बस मैंने ये यहां पे रखा हुआ है। चलिए let's start. So mister Roy tally नहीं कर पाया, उसने पहली गलती क्या की है, purchase of scooter was debited to conveyance account 3000। ठीक है, एक्चुअली उसने ना लास्ट एडजस्टमेंट में, अभी अपन ने पीछे का पेज देखा तो यहां दिख रहा है mister Roy use 10% depreciation on vehicles. Vehicles पे वो 10% डेप्रिसिएशन क्लेम करता है, ठीक है, और उसने मिस्टेक क्या किया हुआ है, उसने स्कूटर परचेज किया, was debited to conveyance 3000। अगर आप इसे लास्ट ईयर में सुधार देते, अगर बेटा आप इसे लास्ट ईयर में सुधार देते तो आपकी एंट्रीज क्या क्या होती? आपकी पहली एंट्री होती, हमने गलती से कन्वेंस डेबिट किया तो कन्वेंस तो क्रेडिट हो जाता था, टू कन्वेंस अकाउंट, कन्वेंस यानी आने जाने का खर्चा होता है, conveyance account, so it's expense account 3000 बराबर है। फिर आप क्या करते, स्कूटर अकाउंट में इसे डेबिट कर देते, स्कूटर अकाउंट डेबिट कर देते 3000 का, बराबर है। और फिर आप डेप्रीसिएशन रिकॉर्ड करते, depreciation account debit to scooter, scooter बोलो या मोटर व्हीकल बोलो, ठीक है, दिस आर मोटर व्हीकल्स ना, सो मोटर व्हीकल के नाम से अटका लेता हूं इसको।
Let us use motor vehicles account only. So motor vehicles account debit to conveyance, ये पहली एंट्री, और फिर उस पर 300 का हम डेप्रिसिएशन चार्ज कर देते थे। यही एरर्स का रेक्टिफिकेशन क्योंकि नेक्स्ट ईयर में हो रहा है, तो आप क्या करेंगे, मोटर व्हीकल तो रियल अकाउंट है, चेंज नहीं होगा, लेकिन कन्वेंस एक पी एंड एल, अ, मतलब को इंपैक्ट करने वाला अकाउंट है, नॉमिनल है, we will write P and L adjustment. Depreciation again profits को इंपैक्ट करने वाला अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट है, so P and L adjustment account debit to motor vehicles. Okay, so P and L adjustment 3000 एक बार क्रेडिट हो रहा है, तो मैंने पी एंड एल एडजस्टमेंट यहां बना रखा है, एक बार बेटा वो क्रेडिट हो रहा है by motor vehicles account, by motor vehicles account 3000 and to motor vehicles account 300 rupees. ठीक है, तो एक बार बेटा हम लोगों ने उसे डेबिट किया, एक बार क्रेडिट कर लिया, ठीक है ना। पी एंड एल एडजस्टमेंट पहले क्रेडिट हुआ 3000 से, तो हमने क्रेडिट में लिखा, और फिर वो डेबिट हुआ तो डेबिट में भी लिख दिया। चलिए आगे, Purchase account was overcast by 10,000। Purchase हमने गलती से 10,000 बढ़ा दिया है, तो परचेज आपने अगर गलती से 10,000 बढ़ा दिया है तो उसे सुधार दो। तो अगर आप करंट ईयर में सुधारते हैं तो आप कैसे सुधारते हैं, to purchase account, to purchase account आप कर लेते थे बेटा 10,000 बराबर है, और इफेक्ट जाता था उसका सस्पेंस अकाउंट में, है ना, वन साइडेड एरर है, तो आप इसे कैसे सुधारते हैं, सस्पेंस टू परचेज। लेकिन नेक्स्ट ईयर में परचेज तो हम यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि अगेन वो एक ट्रेडिंग वाला आइटम है। So to P and L adjustment, suspense account debit to P and L adjustment, this will be the entry. तो सस्पेंस के डेबिट में आप जाके लिखेंगे टू पी एंड एल एडजस्टमेंट 10,000, और पी एंड एल एडजस्टमेंट के क्रेडिट में आप लिखोगे बाय सस्पेंस 10,000, ठीक है ना, बाय सस्पेंस 10,000। चलिए next, credit purchase of goods from P 2000 entered as a sale. तो हमने क्या किया, परचेज किया था, गलती से उसे सेल्स दिखा दिया, तो हमने एंट्री करनी चाहिए थी परचेज टू पी, हमने कर दी है पी टू सेल्स, ठीक है। तो हमने गलती से सेल्स क्रेडिट कर दिया होगा, तो आप ऑब्वियस सी बात है अगर आप इसे सुधारने जाते तो आपको सेल्स अकाउंट को डेबिट करना पड़ता, परचेज अकाउंट को क्या करना पड़ता बेटा, उसको भी डेबिट करना पड़ता टू पी अकाउंट, बराबर है ना। आपको ये चीज तो मैंने सिखाई है कि अगर आपने सेल को परचेज दिखाया या परचेज को सेल, तो या तो दोनों डेबिट या दोनों क्रेडिट होंगे। तो हमने गलती से हमने परचेज किया था ना, तो परचेज डेबिट होना था, तो purchase debit sales debit to P, ठीक है। हमने गलती से सेल में डाला, सेल्स को रिवर्स किया, sales debit purchase debit to P, दो दो हजार, दो दो हजार, और इसमें अमाउंट डबल।
ठीक है, लेकिन ये तो अगर आप करंट ईयर में करोगे तब की बात है, सेल और परचेज दोनों प्रॉफिट्स को इंपैक्ट करने वाले हैं, तो इसके जगह पे आप क्या करोगे, P and L adjustment account debit पूरा का पूरा एक साथ 4000 और उसके बाद पी अकाउंट 4000। So P and L adjustment के डेबिट में आप क्या लिखोगे, टू पी अकाउंट 4000 रुपए। ठीक है, so like this you can do. Next, receipt of cash from Mister A posted to the account of Mister B 1000। हमें कैश मिली ए से, गलती से बी में पोस्ट हो गया। सो एंट्री होनी चाहिए थी कैश टू ए, हमने कर दी कैश टू बी, तो बी गलत क्रेडिट हुआ है तो बी अकाउंट को डेबिट कर दीजिए और टू ए अकाउंट, ए को क्रेडिट होना चाहिए था। अच्छा, इन दोनों में से कोई भी नॉमिनल है नहीं है, तो ये एंट्री नेक्स्ट ईयर में भी चेंज नहीं होगी। 1000, 1000, this was a easy transaction. Next, receipt of cash from C posted to debit of his account 500। So फिर गलत साइड में लिखोगे, आपको पता है पोस्टेड टू द डेबिट, गलती से डेबिट हुआ तो सी तो क्रेडिट करना पड़ेगा, to C account, to C account, और वो भी डबल से, गलत साइड में अपने को हमेशा पता है अपन डबल से उसे रिवर्स करते हैं। सो कैश हमें मिली थी सी से, हमने गलती से उसे डेबिट किया है, तो आप इसे क्रेडिट कर देंगे 1000 से, और डेबिट किसको करोगे, ऑब्वियस बात है सस्पेंस को, क्योंकि कोई और है नहीं तो सस्पेंस को करना पड़ेगा। Suspense account debit to C 1000। Receipt of cash हुआ था तो कैश में बराबर गया था, लेकिन सी में गलती से डेबिट हुआ है। अब सी में गलती से डेबिट हुआ है तो उसको सुधारने के लिए क्रेडिट किया, डेबिट किया बेटा सस्पेंस को, और वो भी डबल से। सस्पेंस अकाउंट के डेबिट में लिखना पड़ेगा to C account, suspense account के डेबिट में लिखना पड़ेगा to C account, amount 1000। ठीक है, चलिए आगे, रिसीट ऑफ कैश फ्रॉम, ये हो गया 500 due by Mister Q was omitted to be taken to the trial balance. 500 रुपए जो ड्यू बाय मिस्टर क्यू, मतलब हमारा कस्टमर है Q, due by Mister Q यानी हमारा क्यू से लेना होता है, ड्यू टू रहता तो हमारा देना होता। तो five due from 500 due from Mister Q, basically debit balance लेना है हमारा, was omitted to be taken to the trial balance. तो इन शॉर्ट हमारे कस्टमर का अकाउंट ही अपन लेना भूल गए, तो ले लीजिए उसे क्यू अकाउंट डेबिट या कस्टमर अकाउंट डेबिट। मैं क्यू अकाउंट से ही नाम इसका दे रहा हूं, क्यू अकाउंट डेबिट, या आप कस्टमर अकाउंट या ट्रेड रिसीवेबल अकाउंट भी लिख सकते हैं। Q account debit to suspense account is one sided error. अच्छा, क्यू जो है ये भी आपका प्रॉफिट्स को टच नहीं करता, नॉमिनल पर्सनल अकाउंट है, सो 500 500, इसमें डबल नहीं होता क्योंकि ये रॉन्ग साइड में नहीं हुआ है, हम बिल्कुल ही भूल गए हैं। तो सस्पेंस के क्रेडिट में बाय क्यू अकाउंट।
बाय क्यू अकाउंट सस्पेंस के, अच्छा इसका पहले वाला पोस्टिंग भी बाकी है, क्यू अकाउंट 500, ठीक है, नहीं ये कर दिया ना यार, suspense to C 1000, to C account 1000 बराबर है। चलिए आगे, sale of goods to mister R 2000 omitted to be recorded, recording ही नहीं किया है। Are to sales entry होनी चाहिए थी, बराबर है, are to sales entry होनी चाहिए थी, रिकॉर्डिंग ही नहीं किया है। R account debit to sales account, ये एंट्री होनी चाहिए थी, ठीक है, ये हमने किया ही नहीं है। अमाउंट है इसका टू थाउजेंड। अब ऑब्वियस सी बात है इसमें से सेल्स आप चेंज कर लोगे क्योंकि नेक्स्ट ईयर है, पी एंड एल एडजस्टमेंट करोगे तो पी एंड एल एडजस्टमेंट के क्रेडिट में by R account, by R account कितना आ रहा है बेटा, बाय आर अकाउंट, ठीक है। Let's move to the next one. Payment of 2395 for purchase was wrongly posted as 2593। मतलब हमने परचेज किया था 2395 का, लेकिन गलती से पोस्ट किया 2593। इसे सुधारोगे कैसे? हमने परचेज 2395 का किया है और गलती से ज्यादा पोस्ट किया है, तो परचेज को आप क्रेडिट करोगे नॉर्मल केस में, टू परचेज अकाउंट कितने से क्रेडिट करोगे? सो 2593 माइनस 2395 198 है ना, 2593 माइनस 2395 198 का गैप डिफरेंस जाएगा बेटा सस्पेंस अकाउंट को। परचेज आप यूज नहीं कर पाओगे इसलिए अपन इसे चेंज कर देते हैं टू पी एंड एल एडजस्टमेंट। तो suspense account debit to P and L adjustment 198, तो सस्पेंस के डेबिट में आओ to P and L adjustment 198 और पी एंड एल एडजस्टमेंट के क्रेडिट में आ जाओ और वहां पे आपको लिखना पड़ेगा बाय सस्पेंस 98, ठीक है। तो ये बेटा ये सारे के सारे एरर्स का रेक्टिफिकेशन हो गया। क्या यहाँ पे क्वेश्चन खत्म हो गया? आंसर है नहीं। मेन जो रियल क्रक्स था, जो क्वेश्चन की पहली लाइन में लिखा था कि उसने ओपनिंग बैलेंस बेटा ऑलरेडी राइट ऑफ किया हुआ था, तो आपको क्लोजिंग भी राइट ऑफ करना पड़ेगा। इसको बैलेंस करिए और पता चलेगा आपको कि आपको रॉय कैपिटल में कितना डालना पड़ेगा। रॉय कैपिटल अकाउंट 11,198 माइनस 500 क्या रहा है 10,698, ओके। और similarly P and L adjustment में भी यहां दिख रहा है कि आपको कुछ ट्रांसफर करना पड़ेगा टू रॉय कैपिटल अकाउंट। इनकी जर्नल एंट्रीज बेटा अपने को लिखनी पड़ेगी, ये बात ध्यान में रखिए।
इनकी जर्नल एंट्रीज मैं एक बार लिख लेता हूं यहाँ पे, इसका 10,898 आ रहा है। तो पहली जर्नल एंट्री सस्पेंस को ट्रांसफर करने की, ईयर एंड में ये क्लोज थे ना तो ईयर एंड में भी क्लोज ही रखना पड़ेगा आपको, ईयर बिगिनिंग में क्लोज थे तो ईयर एंड में भी क्लोज रखना पड़ेगा। Roy capital debit to suspense, पहली एंट्री हम लोग लिख रहे हैं बेटा यहाँ पे, यही सबसे स्पेशल पार्ट था जिसके लिए क्वेश्चन करवाया है मैंने आपको। Roy capital account debit to suspense account और इसका अमाउंट आ रहा है 10,698, सस्पेंस के क्रेडिट में आपको इसे लिखना पड़ेगा, ठीक है। So Roy capital to suspense, तो अपन सस्पेंस के क्रेडिट में लिख रहे हैं बाय रॉय कैपिटल। और इसके बाद अगली एंट्री आ रही है P and L adjustment account debit to Roy capital account और इसका अमाउंट कितना है, पी एंड एल एडजस्टमेंट के जो डेबिट में अपन ने लिखा टू रॉय कैपिटल 10,898, और ये भी क्लोज हो जाएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट एंट्रीज थी, ठीक है। आई एम श्योर आपको पूरा चैप्टर बिल्कुल एकदम अच्छे से क्लियर हो गया है, ठीक है। इस वीडियो को आप बार बार देख सकते हैं ताकि अगर आपको कुछ भी क्वेरी रहे तो आपका वो बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। चैप्टर थरली आपका कवर हो गया है, बिलीव मी। वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा सारे फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब करें इस चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है, ठीक है। And press the bell icon if you haven't done before. Okay, thank you so much for joining me. I will see you very soon in my next revision lecture. All all the very very best for your studies. Take care, bye bye.